हाँ जी बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब? बहुत बहुत स्वागत है, वेलकम है आपके अपने चैनल Doubtnut में। अब जल्दी से बता दीजिए कैसे हैं आप सब, आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है? आप बोलोगे कि मैम आप हमेशा ऐसे ही पूछती हो, तो हाँ मैं पूछूँगी ना, पूछना चाहिए भी ना। हाँ, कोई हमसे जब मिलता है तो हम उससे क्या पूछते हैं, कैसे हो? हम्म, तो मैं भी तो पूछूँगी ना। तो बत-, जल्दी जल्दी बता दो कमेंट्स में कैसे हो आप सब और आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है, अच्छी चल रही है, नहीं चल रही है, क्या दिक्कतें आ रही हैं, बताओ कमेंट्स में। ओके, तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी biology टीचर, और हम क्या बात कर रहे थे, हम आज बात करेंगे अपने नए चैप्टर के बारे में। कौन सा है हमारा नया चैप्टर? बोलोगे मैम पीछे लिखा है। हाँ लिखा है, लेकिन मुझे बताना तो है ना। तो हम आज यहाँ बात करेंगे अपने नए चैप्टर के बारे में। कौन सा है हमारा नया चैप्टर? वो है प्राणि जगत यानी कि animal kingdom. तो चलो जल्दी से अपने अपनी सीट की बेल्ट को कस के बांध लेना है, क्योंकि अब हम टेक ऑफ करने वाले हैं और स्टार्ट करने वाले हैं अपना नया चैप्टर। ठीक है, तो चलो जल्दी से देख लेते हैं कि एक्चुअली में आज इस चैप्टर में हम क्या बात करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं। हम बात करेंगे प्राणि जगत के बारे में, यानी कि animal kingdom के बारे में। स्टार्टिंग करेंगे हम यहाँ से कि क्या होता है। ठीक, फिर उसके ग्यारह संघ देखेंगे हम। ठीक है, संघ मतलब फाइलम देखेंगे। ठीक, उसके बाद इसका वर्गीकरण किस तरीके से किया जाता है वो देखेंगे। फिर आगे उसमें सब पार्ट्स हैं, थोड़ा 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 उनके बारे में हम जानेंगे। ओके, चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ एक वीडियो है, ठीक है, यहाँ पर हर एक तरीके का प्राणी, मतलब सारे नहीं है लेकिन कुछ यहाँ पे इंक्लूड करे गए हैं कि भाई प्राणि जगत में ये बोल रहे हैं कि हम सब मिलके भी प्राणि जगत को बनाते हैं, animal kingdom को बनाते हैं। बड़े से बड़ा जानवर, छोटे से छोटा जानवर, सब बहुत खूबसूरत है। प्रकृति ने उन्हें बहुत प्यार से बनाया है, बहुत खूबसूरत बनाया है। सबकी अपनी अलग-अलग विशेषताएं हैं और सबको किसी ना किसी बेसिस पे क्या है, एक अलग फाइलम में रखा गया है। ठीक है, उनके कुछ गुण हैं, हम्म, कुछ विशेषताएं हैं, तो वो सब इस चैप्टर के अंदर हम जानेंगे। ठीक है, देख लीजिए सबको, सब अपने अलग, एक अलग खूबसूरती है सबके अंदर, अलग तरीके, मतलब सब अप-, सब एक दूसरे से अलग है, है ना, है ना, सबके सब अलग। चलो ठीक है, अब शुरुआत करते हैं हम अपने चैप्टर की। ठीक है, हम बात करते हैं प्राणि जगत की। प्राणि जगत तो क्या बोलते हैं हम, animal kingdom बोलते हैं। ठीक, क्या बोला हमने, animal kingdom. ओके, क्या बोला हमने, animal kingdom बोला हमने। यहाँ पर हम क्या बात करेंगे, यहाँ पर हम संघों के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में, संघों के बारे में।
ठीक है, ओके, चलो संघों के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। अब हमने लास्ट चैप्टर क्या पढ़ा था? प्लांट किंगडम पढ़ा था, है ना? तो जो प्लांट किंगडम था उसको क्या बोलते हैं? पादप जगत बोलते हैं। हम्म, पादप जगत। लेकिन उससे पहले भी हमने क्या देखा था वर्गीकरण में, जीव जगत का वर्गीकरण, कि हमारे मिस्टर लीनियस थे। कौन थे? कैरोलस लीनियस। कैरोलस लीनियस थे हमारे मिस्टर हीरो। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने दो जगत पद्धति दी थी, याद है आपको? हम्म, इन्होंने क्या किया था? दो जगत पद्धति, ठीक है, इन्होंने दी थी दो जगत पद्धति। कौन कौन आते हैं इस दो जगत पद्धति में? इसमें एक पादप जगत आता था, हम्म, पादप जगत, और दूसरा क्या था भाई? दूसरा था प्राणी जगत, प्राणी जगत, ठीक है। ये दो जगत थे जो हमने देखे थे, ठीक है। किसमें देखे थे? द्विनाम पद्धति में देखे थे, राइट। इसके बाद क्या थी यहाँ पे? दो जगह, अ, क्या बोलते हैं, टू किंगडम क्लासिफिकेशन था जिसमें ये था। उसके बाद थ्री आया, फोर आया, और लास्टली क्या एक्सेप्ट किया हमने? फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन एक्सेप्ट किया था, ठीक है। तो क्या था? पांच जगत प्रणाली, पांच जगत प्रणाली थी, ठीक है, जो लास्टली हमने क्या करी थी? एक्सेप्ट करी थी। किसने दी थी ये? फटाफट कमेंट्स में बताओ किसने दी थी ये पांच जगत प्रणाली, ये मैं बता चुकी हूँ। और जो बच्चे नए जुड़े हैं आज हमारे साथ, प्लीज अगर आपको कहीं भी कंफ्यूजन हो रहा है तो प्रीवियस वीडियोस में देखो आप जाके, वहां सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है, कि ये सब क्या है। वर्गीकरण में ऑलरेडी सब कुछ पढ़ा चुके हैं, ठीक है। ये आप मुझे फटाफट कमेंट में बताओ कि ये किसने दी थी पांच जगत प्रणाली, जल्दी से बताओ, तब तक हम आगे बढ़ते हैं। हम्म, तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था? मोनेरा पढ़ा था, ठीक है, मोनेरा पढ़ा था। उसके बाद क्या पढ़ा था भाई मोनेरा के बाद? प्रोटिस्टा, है ना। प्रोटिस्टा के बाद क्या पढ़ा था? फंजाई, ठीक है। फंजाई के बाद पादप जगत, और लास्ट में हमने क्या देखा था? प्राणी, है ना। लास्ट में क्या देखा था हमने? प्राणी जगत देखा था।
प्राणी जगत, ठीक है। ये पांच चीजें हमने बात करी थी जब हमने इनका क्या देखा था, वर्गीकरण देखा था, क्लासिफिकेशन देखा था, ठीक। अब ये जो शुरू के तीन थे, मोनेरा, प्रोटिस्टा और फंजाई, ये हमने किस में कवर किए थे? हम्म, अपने सेकंड चैप्टर में कवर किए थे ये हमने, याद है आपको? सेकंड चैप्टर में, है ना, सेकंड चैप्टर में कवर किए थे। फिर उसके बाद हमने क्या पढ़ा था भाई, हमने जीव जगत पढ़ा था अपने थर्ड चैप्टर में, है ना। ये हमारा कौन सा है, फोर्थ चैप्टर है, जहां पर हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, animal kingdom के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। किसके बारे में बात करेंगे हम, animal kingdom यानी कि प्राणी जगत के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे आज। क्लियर यहाँ तक? चलिए कमेंट भी आ गया है। हम्म, तो किसने किया भाई पांच जगत प्रणाली? हमारे मिस्टर आर एच विटेकर साहब ने किया था। ओके, जिनको नहीं पता था क्लियर हो जाओ। आर एच विटेकर साहब ने क्या दिया था, पांच जगत प्रणाली दी थी। और लीनियस जी ने क्या किया था, दो जगत प्रणाली दी थी या द्वि जगत प्रणाली, ठीक है। ओके चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं अब हम, ठीक। अब यहां पर याद रखने वाली एक और बात है कि भाई जॉर्ज क्यूब क्यूबियर, ठीक है, जॉर्ज, ये नाम सुना है आपने, क्यूबियर, कौन थे ये बताओ, कौन थे ये जॉर्ज क्यूबियर, बताओ जल्दी जल्दी कौन थे? तो भाई ये वो थे जिन्होंने प्राणी जगत में बताया, इन्होंने बताया कि जो प्राणी जगत है, ये जो प्राणी जगत है इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे जीव हैं। इसमें क्या है, बहुत सारे जीव, ठीक। अब ये जो बहुत सारे जीव हैं, ये जो बहुत सारे जीव हैं, इन जीवों में क्या है, भिन्नताएं हैं, ठीक है। ये एक दूसरे से बहुत अलग है, ठीक है। इनमें क्या है, भिन्नताएं हैं, ठीक है। चलो भिन्नताएं हैं इनमें, ठीक है, भिन्नताएं हो गई, वो भी बहुत सारी। इन्होंने बताया था जॉर्ज क्यूबियर ने कि प्राणी जगत में क्या है, बहुत सारे जीव हैं और हर एक जीव एक दूसरे से बहुत अलग है, उनमें बहुत सारी असमानताएं हैं, विभिन्नताएं हैं, ठीक है, अलग अलग है सब बहुत तरीके से, ठीक है। चलो ठीक है, फिर क्या किया था भाई, उन्होंने कहा था कि जो प्राणी जगत है इसको दो संघों में विभाजित किया इन्होंने, ठीक है। इस प्राणी जगत को इन्होंने क्या किया, दो संघों में, दो संघों में क्या किया, वर्गीकृत, ठीक है, इन्होंने वर्गीकृत किया।
वर्गीकृत। बताओ जल्दी से कौन कौन से थे दो संघ? हम्म, कौन कौन से थे दो संघ जि, जिसमें इसको उन्होंने वर्गीकृत किया था? तो भाई चलो मैं बता देती हूँ टोटल क्या थे। टोटल थर्टी वन संघ थे यहाँ पर, ठीक है। अगर हम बात करते हैं तो टोटल कितने थे? थर्टी वन संघ। अब पहले क्लियर कर लो कि संघ क्या होता है। आप बोलोगे मैम हमें पता नहीं है संघ क्या होता है। तो संघ क्या होता है? संघ को हम क्या बोलते हैं? संघ का मतलब होता है फाइलम, ठीक है। संघ का मतलब होता है फाइलम। इसका मतलब यहाँ पर प्राणि जगत में टोटल थर्टी वन फाइलम थे। तो उन थर्टी वन फाइलम को उन्होंने दो संघों में वर्गीकृत कर दिया, ठीक है। यहाँ पे थर्टी वन थे, थर्टी वन को उन्होंने एक और एक दो में डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो चलो देखते हैं कि वो दो संघ कौन से थे। हम्म, तो भाई वो दो संघ कौन से थे? एक क्या था? लघु जीव जिसमें थे, लघु जीव का संघ, लघु जीव संघ, ठीक है, एक लघु जीव संघ। और दूसरा क्या था? दीर्घ, दीर्घ जीव संघ। इस दो में क्या किया उन्होंने? इसको वर्गीकृत कर दिया, डिवाइड कर दिया। क्लियर बिल्कुल। अब लघु क्या होता है? हाँ, लघु मतलब छोटा, यानी कि इस संघ में वो जीव थे जो छोटे थे, ठीक है। दीर्घ मतलब बड़ा, कहते हैं ना दीर्घ आयु, है ना, तो दीर्घ मतलब बड़ा। और इस संघ में क्या थे? जो जीव थे वो बड़े जीव थे, ठीक है। तो ये दो संघ थे जिसमें इन्होंने क्या किया, जॉर्ज क्यूवियर ने इनको डिवाइड कर दिया, एक लघु जीव और एक दीर्घ जीव, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ये जो आ, अपना लघु जीव संघ है, ये जो लघु जीव संघ है इसमें कितने आए? ट्वेंटी वन संघ आए इसमें, ठीक है। कितने संघ रखे इन्होंने? ट्वेंटी वन लघु वाले में, ठीक। और ये जो दीर्घ जीव है इसमें कितने रखे इन्होंने? इसमें सिर्फ दस संघ रखे, ठीक है। इसमें कितने रखे? दस संघ। अब बेसिकली हमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है? हमें इस चैप्टर में इनके बारे में पढ़ना है, ठीक है। दस संघ हमें इस दीर्घ जीव संघ के बारे में पढ़ना है, ठीक है। लेकिन ट्विस्ट ये है कि दस तो हम ये पढ़ेंगे, एक यहां से भी पढ़ेंगे, एक संघ हम यहां से भी उठाएंगे, ठीक है, एक संघ हम यहां से भी उठाएंगे। तो टोटल कितने हो गए हमारे पास? Ten plus one equals to eleven संघ, ठीक है, कितने हो गए? इलेवन संघ, यानी कि दस तो हमने दीर्घ जीव वालों के बारे में पढ़ेंगे और एक हमने कहां से उठाया जो क्या है, लघु जीव है। तो एक और दस कितना हुआ? ग्यारह, यानी कि ग्यारह संघ है जो हमें इस चैप्टर में पढ़ने हैं। हम्म, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है, बिल्कुल नहीं घबराना है, बहुत इजी है, ठीक है, बहुत आसानी से समझ जाओगे। लेकिन उसके लिए क्या करना है आपको, कॉन्सेंट्रेट करना है थोड़ा सा। अगर कॉन्सेंट्रेट नहीं करोगे, हम्म, कैसे याद होगी कोई चीज? नहीं याद कर सकते ना। तो भाई कुछ तो याद करने के लिए क्या है, कॉन्सेंट्रेट तो करना पड़ेगा ना, दिमाग को एक जगह लगाना पड़ेगा। अगर दिमाग आपका इधर भी जाएगा, उधर भी जाएगा, इधर भी जाएगा, तो क्या होगा ना, यहाँ समझ में आएगा प्रॉपर, ना वहां समझ में आएगा और ना यहाँ समझ में आएगा। ठीक है, फिर क्या होगा, एरोप्लेन सीधे ऊपर से उड़ जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, ओके, तो यहां पर हमने किसके बारे में पढ़ना है, ये जो हमारे ग्यारह संघ हैं। चलो देखते हैं कौन कौन से हैं प्राणि जगत के ग्यारह संघ। ठीक है, चलो सबसे पहले कौन सा आता है हमारा, संघ पोरीफेरा। ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, पोरीफेरा ही बोलते हैं, फाइलम पोरीफेरा इंग्लिश में। हाँ, कुछ बच्चे कहते हैं मैम हिंदी में बताओ, कुछ कहते हैं इंग्लिश में बताओ। तो बच्चा आप प्लीज ठीक से देखो, मैं एक एक चीज को ना इंग्लिश में भी बताती हूँ और हिंदी में भी बताती हूँ, बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखो। ठीक है, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, कंफ्यूजन नहीं रखना बिल्कुल भी, है ना। पोरीफेरा के बाद <coughs> पोरीफेरा के बाद क्या आता है, सीलेंट्रेटा आता है। ठीक है, उसके बाद क्या आता है अपना, टीनोफोरा। ठीक है, फिर प्लेटीहेलमिन्थेस, जिसको हम चपटे कृमि भी बोलते हैं। कृमि मतलब कीड़े, चपटे मतलब जो चपटे होते हैं, सपाट एकदम, जैसे ये चपटा है, है ना, ये बोर्ड क्या है, चपटा है ना। हम्म, फिर आता है संघ एस्केल संघ एस्केल एस्के हेलमिन्थिस। ठीक है, संघ एस्के हेलमिन्थिस, ठीक है, जिनको हम गोल कृमि बोलते हैं, गोल इंसेक्ट। ठीक है, फिर आता है हमारा एनालिडा। ठीक है, ओके, फिर हमारे पास आया ऑर्थ्रोपोडा। ओके, फिर आया मोलेस्का, फिर आया एकाइनोडर्मेटा, फिर आया हेमिकॉर्डेटा और उसके बाद कॉर्डेटा। ओके, तो ये क्या है, हमारे ग्यारह संघ हैं। ठीक है, जो हमें इस चैप्टर में कवर करने हैं। एक साथ नहीं करेंगे, आराम से करेंगे, धीरे धीरे, ताकि किसी का एरोप्लेन ना उड़े, सबको समझ में आ जाए। लेकिन टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई हर जगह होती है, आपको कंसंट्रेट करना पड़ेगा, सपोर्ट करना पड़ेगा, चीजों को समझना पड़ेगा, वरना ट्रस्ट में कुछ समझ में नहीं आएगा, वाकई में एरोप्लेन उड़ जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो ये क्या है, हमारे ग्यारह संघ हैं ये, इलेवन फाइलम, जो हमने कहां से उठाए थे, हाँ, कहाँ से उठाए थे हमने? दस जो दीर्घ वाले जीव थे, हम्म, और एक कहाँ था? एक लघु जीव था, ठीक है। तो क्या हो गया? ग्यारह, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो प्राणियों की जो संरचना होती है, क्या कह रहा है, वर्गीकरण किस तरह से किया जाता है, यानी कि उनका क्लासिफिकेशन। हम किसकी बात कर रहे हैं? क्लासिफिकेशन की बात कर रहे हैं, क्लासिफिकेशन, ठीक है। जो animal kingdom है उसका क्लासिफिकेशन किस तरीके से किया जाता है, क्या चीजें हैं ऐसी जिसके बेसिस पे किया जा रहा है, ठीक है। तो भाई ये कह रहा है प्राणियों की संरचना एवं आकार में भिन्नता, ठीक है, कि वो उनमें क्या डिफरेंसेस हैं, किसमें, उनके स्ट्रक्चर में और उनके शेप में, ठीक है, क्या डिफरेंस है, ठीक है, भिन्नता डिफरेंस, ठीक है, क्या डिफरेंस है उनके स्ट्रक्चर और शेप में, ठीक। भिन्नता होते हुए भी उनकी कोशिका व्यवस्था, शारीरिक सममिति, प्रगुहा की प्रकृति, पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र व जनन तंत्र की रचना में कुछ आधारभूत समानताएं पाई जाती हैं। बहुत सारे डिफरेंस होंगे हर एक जीव में, बहुत सारे, कोई छोटा होगा, कोई बड़ा होगा, कोई मीडियम होगा, कोई बहुत बड़ा होगा, कोई दिखाई भी नहीं देगा ऐसे, हम्म, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उनमें कुछ ना कुछ सिमिलैरिटी होगी। किन चीजों में सिमिलैरिटी होगी कि भाई उनका जो है कोशिका व्यवस्था कैसी है, उनकी शारीरिक सममिति कैसी है, प्रगुहा की प्रकृति देखेंगे, पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, जनन तंत्र, ठीक है, ये कुछ चीजें हैं, ठीक। इन विशेषताओं के आधार को वर्गीकरण के आधार के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। तो ये जो है विशेषता, ये जो है स्पेशलिटीज, ये वो बेसिस हैं जिनके आधार पर हम क्या करेंगे, क्लासिफिकेशन करेंगे। किसका? Animal kingdom का, ठीक है, ओके। चलो अब बात आती है कि प्राणि जगत का वर्गीकरण जो है उसके आधार क्या है। अभी हमने देखा कि कैसे किया जाता है, कौन से बेसिस है। अब ठीक है, कैसे क्या मतलब कुछ कॉमन चीजें उनमें हो सकती हैं इतने सारे डिफरेंसेस के बाद भी, लेकिन यहाँ हम वो मेन छह आधार देखेंगे जिन पे क्या होता है, वर्गीकरण होता है जिनके बेसिस पे, ठीक है। कौन कौन से हैं भाई? उनका शरीर का संगठन कैसा है, है ना, सममिति, शरीर का संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन लेवल, ऑर्गेनाइजेशन लेवल, ठीक है, सममिति यानी कि सिमेट्री कैसी है उनकी, जर्म स्तर यानी कि जर्म लेयर, प्रगुहा यानी कि सीलोम, खंडी भवन यानी कि सेगमेंटेशन और पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड। ये वो छह स्पेशल चीजें हैं जिनके बेसिस पे क्या होता है, यहाँ पर वर्गीकरण होता है यानी कि क्लासिफिकेशन होता है। यही सारी वो छह चीज देख के। क्लियर सबको? ओके, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है ना? और डाउट हो तो क्या करना है अपने को? Doubtnut करना है, क्योंकि यहीं से तो होगा ना भाई, हम आपको यही मिलेंगे, कहीं नहीं जा रहे हो, तो आपको भी यही आना है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब भाई हम जानते हैं कि क्या सेल जो होती है वो सब में होती है। कोशिका क्या होती है? सब में होती है। हम्म, चाहे वो एक कोशिकीय हो, ठीक है, उसमें एक होगी, और बहुकोशिकीय हो तो उसमें बहुत सारी होंगी, अनगिनत होंगी, मालूम है हमको। हम्म, ठीक है भाई, लो जी, ये आ गई आपकी कोशिका, ठीक है, यानी कि सेल। ठीक, अब ये जो कोशिका है, चलो इसको हम बना देते हैं। ये क्या रही आपकी एक कोशिका है, ठीक है, ठीक है जी। अब ये जब कोशिका है तो खूब सारी कोशिकाएं मिलके क्या बनाएंगी? हम्म, एक कोशिका रहेगी, मतलब एक सेल रहेगी तो वो एक कोशिकीय जीव बनेगा, ठीक है। और जब खूब सारी कोशिकाएं मिल जाती हैं तो क्या बनता है? हाँ, ठीक है, ये जो खूब सारी कोशिकाएं मिली हैं तो क्या बनाया इन्होंने? इन्होंने बनाया ऊतक, ठीक है, ऊतक यानी कि टिश्यू, ठीक है, इन्होंने क्या बनाया? ऊतक यानी कि टिश्यू बना दिया। अब जब खूब सारे टिश्यूज मिलेंगे, हम्म, जब खूब सारे टिश्यूज मिल गए तो उन्होंने क्या बनाया? जब खूब सारे टिश्यूज मिल, मिल गए तो उन्होंने बनाया अंग, ठीक, यानी कि ऑर्गन, ठीक है, यानी कि ऑर्गन बना दिया उन्होंने, ठीक है। तो ऑर्गन कौन कौन से हो सकते हैं हमारे? दिमाग भी है, ठीक है, फिर हमारा हार्ट है, फिर क्या है हमारा, इस तरीके से स्टमक हो गया हमारा, है ना, और क्या हो गया हमारा, हार्ट हो जाएगा, फिर हमारा ब्रेन आ गया इस तरीके से, ये हमारा ब्रेन आ गया है, फिर किडनी आ जाएगी हमारी, लो जी ये किडनी आ गई हमारी। हम्म, तो जितने भी क्या है अंग हैं वो क्या बन रहे हैं, खूब सारे ऊतकों से मिलके बन रहे हैं, इसमें बहुत सारे टिश्यूज हैं सब में, ठीक है, ओके चलो ठीक है, यहां तक क्लियर। अब इस अंग से क्या बनता है?
ठीक है, हमारे पास कोशिका से ऊतक बना, ऊतक से अंग बना, अंग से क्या बनेगा अब हमारे पास? अंग से हमारे पास अंग तंत्र बनेगा, अंग तंत्र। ठीक है, ओके, अंग तंत्र बन गया, यानी कि ऑर्गन सिस्टम, ऑर्गन सिस्टम। ठीक है, ऑर्गन सिस्टम बन गया हमारा। हाँ, ओके। अब ये जो सारे ऑर्गन सिस्टम होते हैं, हम्म, यानी कि अपना जनन तंत्र हो गया, ठीक है, अपना आ, क्या बोलते हैं उसको, श्वसन तंत्र हो गया, पाचन तंत्र हो गया, ये अलग-अलग तरीके के तंत्र होते हैं ना, तो वो सब तंत्र मिलके क्या बनाते हैं? अंग तंत्र बनाते हैं। ठीक है, अब ये जो अंग तंत्र है ये मिलके क्या बनाएंगे? एक शरीर को बनाएंगे। ठीक है, एक मानव का शरीर बनाएंगे, मानव शरीर यानी कि ह्यूमन बॉडी, ह्यूमन बॉडी। ठीक है, और चलो इसको मानव नहीं लिखते हैं, खाली शरीर लिखते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर हम किसकी बात कर रहे हैं? Animal kingdom की बात कर रहे हैं, तो इसमें क्या है, सभी तरीके के आएंगे, है ना, तो हम शरीर लिखते हैं इसको, शरीर यानी कि बॉडी। ठीक है, ये हो गया। हम्म, ओके जी, ठीक है। अब हमें पता चल गया है कि कोशिका से क्या बन रहे हैं, खूब सारी कोशिका मिलके ऊतक बना रही है, खूब सारे ऊतक मिलके अंग बना रहे हैं, अंग मिलके अंग तंत्र, और फिर उससे क्या बन रहा है, शरीर बन रहा है। ठीक है, लेकिन हम क्या बात कर रहे थे, सबसे पहले क्या बात कर रही थी हमने कि भाई संगठन के स्तर यानी कि ऑर्गेनाइजेशन लेवल, ठीक है, किसी बॉडी का, हम उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो अगर हम यहाँ पर कोशिका की बात करते हैं तो इससे बने हुए जो जीव हैं, जीव, ठीक है, जीव का शरीर जो कोशिका से बना है, जीव का शरीर जो कोशिका से बना है वो क्या कहलाएगा? क्या कहलाएगा वो? जिस जीव का शरीर सिर्फ कोशिका से बना हुआ होता है उसको वहां क्या बोलते हैं हम? उसको बोलते हैं भाई कोशिका स्तर का संगठन, कोशिका स्तर का संगठन। ठीक है, तो यहां पर ये होगा। हम्म, यहां पर क्या होता है, कोशिकाएं एक दूसरे से अलग-अलग होती हैं। यहां पर क्या होता है, कोशिकाएं एक दूसरे से अलग-अलग होती हैं, अलग-अलग।
ठीक है, अलग अलग हो गई। ओके, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल क्या लिख सकते हैं हम? इसका एग्जाम्पल हम लिखेंगे पोरीफेरा। ठीक है, पोरीफेरा इसका एग्जाम्पल हो गया। ठीक है, यहाँ तक किसी को डाउट है? नहीं है ना कि भाई वो जीव जिनका जो शरीर है, शरीर भी ठीक से नहीं लिखा है, बताओ शरीर, ठीक है, वो जीव जिनका जो शरीर है वो क्या है, कोशिका से मिल, कोशिका से मिलके बना हुआ है। ठीक है, जो कोशिका का बना हुआ है जीव का शरीर, उसका क्या होगा, कोशिका स्तर का संगठन होगा, यानी कि कोशिका स्तर संगठन या कोशिका स्तर का संगठन, कोई बात नहीं है, एक ही है। ठीक है, यहाँ क्या होता है, कोशिकाएं तो होंगी लेकिन वो क्या होंगी, अलग अलग होंगी एक दूसरे से। हम्म, और एग्जाम्पल क्या है, पोरीफेरा। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अब अगर हम बात ऊतक की करते हैं, हम्म, तो अगर हम बात इस ऊतक की करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है कि जिनका जिन जीवों का शरीर ऊतक से मिलके बना हुआ होता है, ठीक है, जिन जीवों का शरीर ऊतक से मिलके बना हुआ होता है तो वहां कैसा सिस्टम होता है, हाँ, वहां पे होता है भाई ऊतक स्तर का संगठन। ठीक है, वहां पे क्या हुआ, ऊतक स्तर का संगठन हो गया। और इसका एग्जाम्पल आप किसको ले सकते हैं, हम्म, इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं सिलेंट्रेटा। हम्म, इसका एग्जाम्पल हो गया सीलेंट्रेटा, सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा, टीनोफोरा। ठीक है, ओके, चलो ठीक है। अब हमें कोशिका और ऊतक दोनों के बारे में मालूम है। ठीक है, अगर अब हम अंग की बात करते हैं, हम्म, तो जो जीव में अंग होंगे, यहाँ पर जो जीव में अंग होंगे, ठीक है, तो उस जीव को क्या बोलेंगे हम, तो उसका जो स्तर होगा वो क्या होगा, उसका ऑर्गेनाइजेशन लेवल क्या होगा, अंग स्तर का ऑर्गेनाइजेशन लेवल होगा। हाँ, अंग स्तर का संगठन, <laughs> आधी इंग्लिश आधी हिंदी हो। ठीक है, वो क्या होगा, अंग स्तर का संगठन होगा। ठीक है, अंग स्तर का संगठन। ठीक है जी, ओके। इसका एग्जाम्पल क्या होगा, हाँ, इसका एग्जाम्पल होगा प्लेटीहेलमिन्थिस। एग्जाम्पल लिख लेते हैं इसका, प्लेटीहेलमिन्थिस।
ठीक है, यानी कि चपटे कृमि जिसके बारे में हमने बात करी थी, ठीक है ना। ओके, ये सब क्या है, हम आगे इनको पूरा पढ़ेंगे अच्छे से, इसलिए ज्यादा कंफ्यूजन मत रखना कि मैम ये तो अभी क्या है, ये क्या आ रहे हैं नाम, ठीक है। एग्जाम्पल समझा रही हूँ, जो हमने संघ की अभी बात करी थी ना, ये संघ क्या है, ये अंग जो ऑर्गन है उसमें ये वाला संघ आएगा। अगर हम इसकी बात करेंगे, अंग स्तर का संगठन की बात करेंगे, ठीक है। अगर हम ऊतक की बात करेंगे तो ये वाला संघ आएगा, और कोशिका की बात करेंगे तो ये वाला संघ आएगा, ठीक है। इसलिए कंफ्यूजन मत रखो, अभी आगे इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। हम्म, चलो अब अगर हम अंग तंत्र की बात करते हैं तो भाई अंग तंत्र जो है, ठीक है, यहाँ पर जैसे अंग तंत्र जैसे पाचन तंत्र हो गया, हम्म, चलो पाचन तंत्र आ गया अपना, ठीक है, और क्या आ गया, जनन तंत्र आ गया, ठीक है, फिर क्या होता है, श्वसन तंत्र होता है, मतलब जिसमें सारे जो है क्या है, अंग है, ऑर्गन्स इंक्लूड है जिसमें, ठीक है। तो यहाँ पे किस प्रकार का होगा, तो यहाँ पे होगा भाई, यहाँ पे आपका आएगा अंग तंत्र स्तर का संगठन, ठीक है, या फिर इसको जरूरी नहीं है कि का लगाओ, मैंने लिख दिया, ठीक है, अंग, अंग तंत्र स्तर संगठन, बुक में ऐसे दिया हुआ है, का नहीं दिया हुआ है, कहीं भी का नहीं दिया हुआ है, मैंने लिखा है वो, ठीक है। ओके, अगर अब हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें कौन से एग्जाम्पल आते हैं, हम्म, तो इसमें कौन सा एग्जाम्पल आएगा, एग्जाम्पल देखें तो इसमें आएगा एस्कल हेलमिन्थिस, हेलमिन्थिस, ठीक है, एस्कल हेलमिन्थिस से लेकर कॉर्डेटा तक, ठीक है, एस्कल हेलमेन, एस्कल हेलमिन्थिस से लेकर कॉर्डेटा, कॉर्डेटा तक, ठीक है। ओह क्या हो गया है, स्लिप ऑफ टंग हो रही है बार बार, ठीक है। ओके, तो ये हमारा क्या है, ये, ये संगठन स्तर है किसके, जीवों के, कि किसमें कौन सा पाया जाता है, कोशिका किसमें है, ऊतक किसमें है, अंग किसमें है, अंग तंत्र किसमें है, ठीक है। और शरीर तो सबके पास है, तभी तो ये सारी चीजें उसके अंदर हैं, है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा नेक्स्ट क्या है। ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं। हम क्या देखते हैं आगे हम, ये देखो प्राणी जगत में संगठन के स्तर, ठीक है, हमने क्या बात करी अभी, ये देखो ये क्या है, प्राणी जगत में संगठन के स्तर हैं, ठीक है। ओके, कौन कौन से देखो, सबसे पहले हमने कोशिकीय बात करी है ना, ऊतक की बात करी, ठीक है, उच्च स्तर और अंग तंत्र स्तर का संगठन, ये बात करी अभी हमने, ठीक है ना, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या हो गए भाई, जहां पे क्या है कोशिका, ठीक है? जीव क्या है? कोशिका से बना हुआ है, है ना? यहाँ पे क्या है? ऊतक से बना हुआ है, ठीक है, ऊतक से बना हुआ है। उच्च स्तर मतलब जो हायर लेवल के ऑर्गेनिजम्स हो गए फिर, ठीक है। फिर अंग तंत्र मतलब क्या हो गया भाई, कि जिनका क्या है, ऑर्गन सिस्टम वहां पर मौजूद हो, ठीक है। अंग तंत्र यानी कि ऑर्गन सिस्टम वहां पर मौजूद हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है दूसरा पाचन तंत्र, ठीक है। हमने सबसे पहले किसकी बात करी, किसकी बात करी सबसे पहले? अरे अभी तो बताया, संगठन के स्तर, organisation level of an organisation of an organism, किसी जीव का क्या संगठन स्तर देखना है उसके शरीर का, ठीक है। अब हम बात करते हैं भाई प्राणि जगत में पाचन तंत्र। पाचन तंत्र मतलब एलिमेंट्री कैनाल जो होती है, ठीक है। मतलब आप ये सोचो कि चाहे कोई भी है, हम्म, जितने भी जीवित जीव हैं वो क्या करते हैं कि भाई सब खाना खाते हैं, हम्म, उन्होंने खाना लिया, उसके बाद जो खाना मतलब वेस्ट मटेरियल के थ्रू जो अंदर डाइजेस्ट नहीं हुआ उसको निकाला भी है, हम्म, अपशिष्ट पदार्थ के रूप में, ठीक है, या इंग्लिश में बोले तो फीकस या स्टूल, है ना। तो ये सब क्या है कि जो वेस्ट मटेरियल है उसको बॉडी से निकालते भी है। तो क्या होता है कि खाने के लिए होल अलग होता है हमारी बॉडी में, ठीक है, और जिसको हमने क्या बोला, माउथ बोला, हम्म, और जो वेस्ट मटेरियल निकालने के लिए होता है उसको क्या बोलते हैं, हम एनएस बोलते हैं, ठीक है, यानी कि गुदा, ठीक है। चलो ठीक है, अभी हम देखते हैं एलिमेंट्री कैनाल के बारे में, ठीक है। तो ये क्या होती है, दो तरीके की होती है, क्यों नहीं, अच्छा इधर पहुंच गया ये। ये क्या होती है, दो तरीके की होती है एलिमेंट्री कैनाल। हमारी जो ये पाचन तंत्र है ये दो तरीके का हो गया। एक तो अपना कौन सा हो गया भाई, पहला आ गया अपना अपूर्ण, ठीक है, अपूर्ण आ गया, अपूर्ण पाचन तंत्र, ठीक है, पूरा नाम लिख देते हैं, चलो, अपूर्ण पाचन तंत्र, ठीक। दूसरा कौन सा आ गया अपना, यहां लिख देते हैं दूसरा पूर्ण पाचन तंत्र, ठीक है, ओके, ठीक है। अब ये दो तरीके के पाचन तंत्र पाए जाते हैं। देखो ये इनके अपने ना नाम से बता रहे हैं कि ये क्या है। अपूर्ण क्या होता है, इनकम्प्लीट। अपूर्ण क्या हुआ, इनकम्प्लीट।
ठीक है, जो पूरा नहीं है, है ना। और पूर्ण मतलब क्या हुआ? कंप्लीट, ठीक है, जो पूरा है, इसमें कहीं ना कहीं कमी है पर उसमें कुछ नहीं है, है ना, ठीक है। अब ये जो अपूर्ण पाचन तंत्र होता है इसमें कौन आते हैं? दूसरे, तीसरे, चौथे संघ आते हैं इसमें, ठीक है, दूसरे, तीसरे और चौथे संघ आते हैं इसमें। अब अगर पूर्ण पाचन तंत्र की बात करते हैं तो इसमें कौन से आते हैं? पांचवें से लेके ग्यारहवें तक संघ आते हैं, ठीक है। लेकिन जो नौवां संघ होता है, अगर हम जो नौवां संघ है, क्या लिख रही हूँ, जो नौवां संघ है, जो नौवां संघ है वो क्या होता है? लार्वा अवस्था में मिलता है, ठीक है, ओके, ठीक है। चलो ये हमने इसके बारे में बात कर ली है। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि एक्चुअली में अपूर्ण और पूर्ण क्या है, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करते हैं, हम्म, ठीक है, आ, ये क्या है? ये किसी का क्या है? माउथ है, ठीक है, किसी का मुंह है ये। हमने यहाँ से खाना खाया, इसको हमने क्या बोला? अंतःग्रहण, ठीक है, किया। अब यहाँ से अब खाना खाया तो ऐसे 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 करके ये क्या है? इसकी एलिमेंट्री कैनाल है। और यहाँ से क्या हुआ? ये एनएस है। यहाँ से क्या किया इसने? वेस्ट मटेरियल निकाला। इसको क्या किया हमने? यहाँ से उत्सर्जन किया, ठीक है, उत्सर्जन, ठीक है। क्या किया? वेस्ट मटेरियल, वेस्ट मटेरियल यानी कि अपशिष्ट पदार्थ, ठीक है, ओके, ठीक है जी, समझ में आ गया। अब यहां से किसी ने खाने को खाया, ये खाना है, इसको खाया, अंदर गया गया गया, घूमा फिरा, सब कुछ हुआ, सब कुछ हुआ, फिर क्या हुआ? एनएस के थ्रू बाहर आ गया, यानी गुदा के द्वारा ये बाहर आ गया, ठीक है। क्या कर दिया इसका? उत्सर्जन कर दिया, एक्सक्रीशन कर दिया, निकाल दिया इसे बाहर, क्योंकि वो क्या था, नहीं थी जरूरत उसकी, हम्म, वो एक्स्ट्रा था, ठीक है, ओके। तो ये जो इस टाइप का होगा, हम्म, हम्म, ये जो इस टाइप की कैनाल होगी, इस, इसको क्या बोलते हैं अपन? कैनाल बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है? कैनाल है, ठीक है। तो इस टाइप का जो पाचन तंत्र जिन जीवों में पाया जाता है, ठीक है, तो इस टाइप का पाचन तंत्र जो क्या कहलाता है, जो जीवों में पाया जाता है, प्राणि जगत में पाया जाता है, ये कहलाता है पूर्ण, पूर्ण पाचन तंत्र, ठीक है, क्या कहलाया ये? पूर्ण पाचन तंत्र कहलाया ये, ठीक है। चलो अब दूसरी बात करते हैं। हम्म, क्या बात करनी है कि सपोज करो ये कोई जीव है, ये क्या है? कोई जीव है, ठीक है, ओके। ये जो जीव है, अब क्या किया इस जीव ने? इस जीव ने क्या किया, यहां से सपोज करो इसने यहां से जो है खाना खाया, ठीक है, खाना खाया, यानी कि इसको क्या किया? अंतःग्रहण किया, ठीक है, अंतःग्रहण किया इसको। अब यही वो सेम जगह है जहां से ये क्या कर देगा, इसको उत्सर्जित कर देगा, उत्सर्जन कर देगा इसका। यहीं से क्या किया इसने? उत्सर्जन, उत्सर्जन, हम्म। उत्सर्जन कर दिया, ठीक है, इसका एक्सक्रीशन कर दिया, ठीक है, इसको बाहर निकाल दिया वेस्ट मटेरियल को, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ सिर्फ एक ही होल है, यहाँ क्या है, दो होल है, लेकिन इस जीव में क्या है, सिर्फ एक होल है कि भाई जहां से ये खा रहा है वहीं से इसको निकाल दे रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार के जो जीव होते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार के जो प्राणी होते हैं, ठीक है, उनमें कौन सा पाया जाता है? अपूर्ण, अपूर्ण पाचन तंत्र, ठीक है, क्या पाया जाता है? अपूर्ण पाचन तंत्र, ठीक है। अब अगर इनकी हम एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो अपना जो अपूर्ण है इसमें कौन से एग्जाम्पल्स आ गए? इसमें एग्जाम्पल्स आ गए आपके सीलेंट्रेटा, सीलेंट्रेटा। देखो कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं रखना है, ठीक है, क्योंकि ये वो सारी वो चीजें हैं जो आगे अभी हम पढ़ाई करेंगे, ठीक है, इन सबको डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन ये जो है वो क्या है, ये सब चीजें इनकी क्वालिटी है, इनके गुण हैं, कैरेक्टर्स हैं, जो हम आगे इनके लक्षणों में पढ़ेंगे। इन पर्टिकुलर जो नाम लिख रही हूँ ना सबके पढ़ेंगे, इसलिए भी कंफ्यूजन मत हो। अभी तो हम इनके बारे में पढ़ रहे हैं कि अच्छा ये ये चीजें हैं जिसके बेसिस पे हमने इनको वर्गीकृत किया है, क्लासिफाई किया है, ठीक है। कुछ तो चीजें होंगी कि भाई ग्यारह संघ हम पढ़ रहे हैं, कुछ तो रीजन होगा, है ना, ठीक है। चलो सिलेंट्रेटा हो गया, फिर टीनोफोरा हो गया, टीनोफोरा, ठीक है, और प्लेटी हेलमिन्थिस, ठीक है, क्या हो गया, प्लेटी हेलमिन्थिस, लो जी, ये सब किसमें आते हैं? ये अपूर्ण पाचन तंत्र में आते हैं, ठीक। अब अगर हम इसकी बात करते हैं पूर्ण पाचन तंत्र, इसमें आते हैं अपने एस्कल, हम्म, क्या आया इसमें? एस्कल हेलमिन्थिस, यहां से लेकर कहां तक? कॉर्डेटा तक, ठीक है, कॉर्डेटा तक। ओके, तो ये क्या हो गए? इसके एग्जाम्पल हो गए। क्लियर सबको कि भाई दो तरीके का पाचन तंत्र है, एक पूर्ण है एक अपूर्ण है। पूर्ण में भाई दो होल हैं कि एक से खाना खा रहे हैं दूसरे से अपशिष्ट पदार्थ को बाहर निकाल रहे हैं। लेकिन जो अपूर्ण है उसमें क्या है कि भाई एक ही होल है, वहीं से वो खाना खा रहा है जीव और वहीं से उसको बाहर निकाल रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, परिसंचरण तंत्र की बात कर रहे हैं अब हम। हम्म, तो परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम, हम्म, क्या बोलेंगे अपन इसको? सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। अब ये सर्कुलेटरी सिस्टम किसमें आता है? हम्म, किसके लिए यूज होता है सर्कुलेटरी सिस्टम? ऑब्वियसली ब्लड के लिए, रक्त है ना, इसी के लिए तो होता है। चलो अब ये जो होता है ये परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम, ये क्या होता है? दो तरीके का होता है, ठीक है। ये क्या है? दो तरीके का है, ठीक है। पहला है खुला परिसंचरण तंत्र, ठीक, पहला ये हो गया। दूसरा कौन सा है? दूसरा है बंद परिसंचरण तंत्र। अब क्या होता है, कुछ जीवों में, अगर हम कुछ जीवों की बात करते हैं, ठीक, कुछ जीव ऐसे होते हैं जिनमें जो रक्त होता है, हाँ, यानी कि ब्लड होता है, रक्त यानी कि जो ब्लड होता है वो क्या होता है, बंद वाहिनियों में, ठीक है, बंद वाहिनियों में बहता है, ठीक है। जो कुछ जीव है इनमें क्या है, जो ब्लड है वो क्या होता है, क्लोजली होता है, क्लोज होता है, मतलब किसी पर्टिकुलर चीज के अंदर से होके जा रहा है, ठीक। लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जिसमें ये जो ब्लड है, ऐसे भी जीव होते हैं जिसमें ये ब्लड क्या होता है, हाँ, सीधे सीधे तौर पर बहता है, मतलब वो ओपन है, उसको जरूरत नहीं है किसी मीडियम की कि भाई मुझे कुछ चाहिए कि मैं ऐसे बहूं। वो ऐसे बहता है जैसे नदियाँ होती हैं, नदियाँ बह रही हैं, खुली एकदम, कोई रोक टोक नहीं। लेकिन जो बंद होता है इसमें क्या होता है, जैसे घरों में पानी आता है ना टंकियों से, पतले पतले पाइपों में, ये ऐसे होता है कि इसको मीडियम चाहिए होता है बहने के लिए, ठीक है, बंद में। और जो खुला है उसमें कोई मीडियम नहीं चाहिए, वो नदी की तरह है, कहीं भी चला जाता है, ठीक है। चलो अब थोड़ा सा चलो इसके बारे में समझते हैं। हाँ चलो बात करते हैं सबसे पहले हम बंद की, कि भाई बंद परिसंचरण तंत्र, ठीक, इसको क्या बोला, बोला हमने, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, पहला ये है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है देखो, यहाँ पर जो रक्त होता है यानी कि जो ब्लड है वो क्या कर रहा है, रक्त वाहिनियों में बंद होकर, ठीक है, ये क्या कर रहा है, जो रक्त वाहिनी होती है, रक्त वाहिनी जो होती हैं इनमें क्या हो रहा है, वाहिनियों में बंद होकर बहता है, ठीक है। रक्त वाहिनियों के द्वारा क्या करता है, ये बहकर कहाँ पहुँच रहा है, ये बहकर कहाँ पहुँच रहा है, अंगों तक पहुँच रहा है, ठीक है, कहाँ पहुँच रहा है, ये अंगों तक पहुँचता है रक्त वाहिनियों के द्वारा। क्लियर? बंद है क्योंकि इनको क्या है, मैंने क्या बताया कि जो क्लोज सिस्टम यानी कि जैसे जिसको किसी चीज के मीडियम की जरूरत हो, जैसे हमारे घरों में टंकियों से पानी आता है ना, वो क्या है, क्लोज्ड सिस्टम है, बंद सिस्टम है। वरना अगर यार ये क्लोज सिस्टम है, ठीक है, अगर ओपन सिस्टम हो जाएगा तो, तो बाढ़ आ जाएगी, हमारे घर का सारा सामान बाहर चला जाएगा, है ना। हाँ ऐसे बता सकते हैं, देखो ये अच्छा एग्जाम्पल था, हाँ, कि अगर पानी है, हम्म, <coughs> पानी के सपोज ब्लड, जो ब्लड है ना उसको हम पानी मानते हैं, हम्म, कि पानी है, <coughs> सॉरी, <coughs> अब जो पानी है, ठीक है, तो अगर वो पाइप्स के थ्रू आ रहा है, ठीक है, पाइप्स के थ्रू आ रहा है वो पानी, तो वो क्या कहलाएगा, क्लोज्ड कहलाएगा, ठीक है। तो घर में बाढ़ नहीं आएगी, हमारे सोफा हो गया, बेड हो गया, ये सब चीजों में नहीं भीगेंगी, ठीक है ना। लेकिन वहीं इसका उल्टा, अगर पानी पाइप्स के थ्रू ना आके सोचो डायरेक्ट ऊपर टंकी से हमारे घर में आ जाए, क्या होगा, पूरा घर पानी से भर जाएगा और हमारा बेड है, सोफा है, ये सारी चीजें क्या होंगी, पानी में डूब जाएंगी। सेम यही एग्जाम्पल है कि भाई क्लोज्ड और ओपन सिस्टम में, कि क्लोज में क्या है, पाइप्स की जरूरत है, यानी कि जो रक्त वाहिनियां हैं, ठीक है। तो इसमें जो ऑर्गन्स होते हैं, मतलब जैसे घर में सोफा और बेड है तो हमारी बॉडी में क्या है, ऑर्गन्स हैं, तो वो ऑर्गन क्या कर रहे हैं, वो ब्लड में नहीं घूम रहे हैं, सन नहीं रहे हैं, खराब नहीं हो रहे हैं, है ना, क्योंकि ब्लड किसमें है, रक्त वाहिनियों में है, नहीं डूब रहे हैं। लेकिन ओपन में क्या होगा, खून तो भाई ऐसे बहेगा बॉडी में जैसे पानी में सोफा और बेड भीग जाता है बाढ़ आने में, हम्म, तो वहां क्या है, ब्लड के अंदर ही उसके ऑर्गन्स पड़े रहेंगे, यानी कि पानी के अंदर ही क्या है, सोफा पड़ा है, बेड पड़ा है, इधर से उधर घूम रहे हैं सब, ठीक है। ऐसे समझो कि ये क्लोज है और वो ओपन है, तो दोनों ऐसे समझो कि दोनों में अंतर क्या है। अभी क्लियर हुआ? हाँ, चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या हो रहा है, इसको क्या बोलेंगे भाई, अंगों तक कैसे पहुंच रहा है, धमनी शिरा, कहाँ लिखे, धमनी शिरा के माध्यम से, ठीक है, धमनी शिरा के माध्यम से क्या हो रहा है भाई, ये पहुंच रहा है। ओके, चलो अब अगला देखते हैं, अगला क्या है हमारा, ये तो बंद हो गया, अब क्या है, खुला, खुला परिसंचरण तंत्र, यानी कि क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। दूसरा ये आया हमारे पास, ठीक। अब यहां पे क्या होता है, हाँ, यहां पे, यहां पे भाई जो रक्त होता है, ठीक है, ये क्या करता है, रक्त का जो बहाव होता है, ठीक है, वो क्या होता है, डायरेक्ट अंगों तक होता है, डायरेक्ट होता है, उसे जरूरत नहीं किसी मीडियम की, डायरेक्ट क्या हो रहा है, डायरेक्ट अंगों तक, ठीक है, डायरेक्ट अंगों तक हो रहा है, ठीक है, ओके। इसको देखो ऐसे भी समझ सकते हैं कि सपोज करो आ, ये किसी चीज की बॉडी है, ठीक है, और ये हार्ट है इसका, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि अगर इसके अंदर ब्लड जाएगा, ठीक है, इसके अंदर ब्लड जाएगा तो इसको किसकी जरूरत है भाई, इस तरीके से ये ब्लड जा रहा है, ठीक है, तो इसको किसकी जरूरत है, एक वेन की जरूरत है जिसके थ्रू ये ब्लड जाएगा, ठीक है, ये जा रहा है, देखो अंगों तक पहुंच रहा है ये, ठीक है। लेकिन जब ये डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, जब तक इसमें क्या है, ऑक्सीजन है, तब तक तो बढ़िया है, है ना, ऑक्सीजनेटेड है ये। जब ये डीऑक्सीजनेटेड हो जाएगा तो भाई इसके लिए अलग सा होगा, ठीक है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी कि यहाँ जो खून है या जो ब्लड है, रक्त है, वो क्या है भाई, उसको मीडियम की जरूरत है, जिसको हमने क्या बोला, धमनी शिरा बोला, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया कि भाई ठीक है अंदर जा रहा है। लेकिन अगर हम बात यहाँ पर करते हैं ना कि ठीक है ये किसी की बॉडी है, ठीक है, ये किसी की बॉडी है, यहाँ उसका हार्ट है, ठीक है, तो इसको क्या है कि अगर अंदर इसके ये अंग हैं, सोचो ये क्या है, इसके अंग है, ऑर्गन्स है, तो यहाँ ब्लड कैसे जाएगा, डायरेक्ट ऐसे ऐसे घुसर मुसर घुसर मुसर करके यहाँ पहुंच जाएगा। ये क्या करेंगे, ब्लड में अंदर ऐसे मिलेंगे आपको, डायरेक्ट ये अंगों तक पहुंच जाएगा, ठीक है। इसका हाल ये है। और यहाँ क्या है, प्रॉपर एक अच्छे तरीके से सब कुछ यहाँ पे चल रहा है, ठीक। अब अगर हम यहाँ पर इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पर इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एग्जाम्पल इसका क्या होगा भाई, ऑर्थ्रोपोडा, ऑर्थ्रोपोडा, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, मोलस्का, मोलस्का, ठीक है, ये दो इसके एग्जाम्पल हो गए। ओके, इसका एग्जाम्पल क्या है, कॉर्डेटा, कॉर्डेटा। ओके, क्लियर है यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं। हमने परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम कंप्लीट कर लिया। हम्म? फिर हमारे पास आता है भाई सममिति। हम्म, फिर क्या आ रहा है हमारे पास, सममिति आ रहा है यानी कि सिमेट्री। तो यहां पर क्या होता है भाई सिमेट्री में, हाँ क्या होता है, तो यहाँ पे तीन तरीके की होती है। यहाँ पे क्या हुई है, तीन तरीके की हुई, ठीक है। तो पहला क्या है हमारे पास, अरीय सममिति, ठीक है, अरीय सममिति, ठीक है, पहला ये है हमारे पास। हाँ, दूसरा क्या है, दूसरा है असममिति, ठीक है, दूसरा क्या है, असममिति। तीसरा क्या है, द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति, ठीक है। तो ये क्या है, सममिति जो होती है ना तीन प्रकार की होती है। पहली होगी अरीय सममिति, दूसरी असममिति और तीसरी द्विपार्श्व सममिति। हम्म, अब अगर हम अरीय सममिति की बात करते हैं, हाँ, अगर अब हम यहाँ पर इसकी बात करते हैं तो क्या होगा यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर क्या होता है कि जो किसी जीव का शरीर है, ठीक है, जीव का शरीर है, ठीक है, उसको अगर काटा जाए, इसको क्या करेंगे हम, इसको अगर काटा जाए, कहां से, अक्ष से, ठीक है, कहाँ से काट रहे हैं? अक्ष से काट रहे हैं। तो क्या होगा यहाँ पर? हम्म इस अगर किसी जीव के शरीर को अक्ष से काटा जाए तो यहाँ पर क्या होगा? तो थोड़ा सा इधर करके लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जो शरीर है ना, जो शरीर है वो क्या होगा, केंद्र से होके जाएगा। ठीक है, कहाँ जा रहा है? केंद्र। ठीक है, केंद्र से होके जाएगा और ठीक है, या केंद्र से या फिर कैसे भी, या फिर कैसे भी, मतलब चाहे उसको ऐसे काटो, ऐसे काटो, ऐसे काटो, ऐसे काटो, कैसे भी काटो उसको, तो उससे क्या होगा भाई? हाँ, उससे क्या होगा, वो दो बराबर भागों में, बराबर भागों में क्या होगा, कभी नहीं कटेगा। ठीक है, कभी नहीं कटेगा। आया समझ में? दो बराबर भागों में कभी नहीं कटेगा, चाहे ऐसे काट लो, ऐसे काट लो, ऐसे काटो, ऐसे काटो, कैसे भी काटो। ठीक, चलो अब किसकी बात करते हैं, असममिति की बात करते हैं। हुँ? तो यहाँ पर क्या होगा, अगर किसी जीव को, कोई जीव है उसको क्या है, कैसे भी काटो, कैसे भी काटो, ठीक है, उसको कैसे भी काटो, बराबर कभी नहीं होगा, बराबर कभी नहीं होगा। अच्छा हाँ, यहाँ बराबर कभी नहीं होगा, यहाँ पे बराबर होगा। यहाँ क्या होगा, बराबर कटेगा, बराबर कटेगा। ठीक है, ओके। अब अगर हम तीसरे की बात करते हैं, यानी कि द्विपार्श्व सममिति, हम्म, इसकी बात करते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, तो द्विपार्श्व सममिति में क्या होता है, हाँ, यहाँ पे क्या होगा भाई, दूसरा कलर, अच्छा हाँ, यहाँ पर क्या होगा द्विपार्श्व सममिति में कि भाई कोई भी प्राणी है, कोई भी जीव है, ठीक, जो भी जीव है उसका शरीर को अगर काटेंगे, ठीक है, कहाँ से काटेंगे, अक्ष पर से काटेंगे, ठीक है, यानी एक्सिस पर से, अक्ष पर से उसको काटोगे तो क्या होगा, अक्ष पर से उसको काटेंगे तो दो बराबर हिस्सों में मिलेगा, ठीक है, दो बराबर भागों में मिलता है, ठीक है, दो बराबर भागों में मिलेगा अगर उसे एक्सिस पे से काटेंगे तो, ठीक है, क्लियर यहाँ तक। तो ये अपना क्या हो गया भाई, अरीय सममिति हो गया, असम सममिति हो गया, द्विपार्श्व सममिति हो गया, ठीक है, ओके, ठीक है। अब इसके बाद क्या आता है भाई, हम्म सममिति को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया, अरीय सममिति, असम सममिति और द्विपार्श्व सममिति। तो यहाँ हमने क्या देखा, शरीर को काटा जाए अक्ष पर से तो, या कैसे भी काटा जाए, अक्ष पर से काटे या कैसे भी काटे, ठीक है, मतलब ऐसे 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 कैसे भी काटे दो बराबर भाग मिलेंगे हमें। यहाँ क्या है, इसको कैसे भी काटो, ऐसे काटो ऐसे काटो ऐसे काटो, कैसे भी काटो, बराबर भाग कभी नहीं मिलेंगे, ठीक है, ओके। और लास्ट वाले में क्या है, जीव को जब एक्सिस से काटेंगे ऐसे, ठीक है, तो उसको दो बराबर भाग मिलेंगे। जैसे कि हम अगर इंसान है, ठीक है, अगर ये क्या है, ये एक इंसान है, ठीक है, ये अगर इसको यहाँ से ऐसे काटोगे ना तो दो बराबर भागों में मिलेगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे कोई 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 सा भी जीव समझ लो, अगर इस जीव को काटेंगे, अगर हम पोरीफेरा का एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आप इसको ऐसे काटोगे ना तो कैसे भी काटोगे तो ये कभी भी बराबर भागों में नहीं मिलेगा, क्योंकि टेढ़ा मेढ़ा सा होता है ये। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो, ये क्रैब है, हम्म केकड़ा, इसको अक्ष पे से काटा है, देखो, हम्म ये ऐसा था और इसको काटा है तो क्या दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हुआ, यानी कि द्विपार्श्व सममिति, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसके बाद हमारे पास आता है जर्म स्तर, यानी कि जर्म लेयर की हम बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है, ये वो स्तर होती है जो भ्रूणीय अवस्था में होती है और ये स्तर विभेदित होकर संपूर्ण शरीर बनाती है। ये भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है और ये क्या होती है भाई, डिवाइड होकर क्या कर देती है, ये एक पूरा शरीर बना देती है। हम्म ये स्तर तीन प्रकार की होती है, ये जो लेयर है तीन टाइप की होगी, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ठीक है। चलो इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा कि भाई तीनों चीजें क्या हैं। <coughs> एक्टो मतलब अंदर, यानी कि अंतः, मीजो मतलब बीच का, एक्टो मतलब बाहर यानी बाह्य, ठीक है। ये क्या हो गई, बाह्य, ठीक है। ये क्या हो गया, मध्य, और ये क्या हो गई, अंतः, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब आ गया द्विकोरिक तथा त्रिकोरिक संगठन, यानी कि डिप्लोब्लास्टिक और ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो अगर हम ये क्या है द्विकोरिक और ये क्या है त्रिकोरिक, यानी कि ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ट्रिप्लोब्लास्टिक को देखें, इसको त्रिकोरिक को देखते हैं, यहाँ पर बात करते हैं, तो यहाँ क्या होता है भाई, हमारे त्रिकोरिक में क्या होता है, हम्म यहाँ पर जो बाहरी स्तर है, है ना, यानी जो बाहर है, बाहरी स्तर, ठीक है, ये क्या होगा, हम्म यहाँ क्या होता है, जो बाहरी स्तर होता है भाई, ये एक्टोडर्म कहलाता है, ठीक है। ये क्या कहलाता है? एक्टोडर्म कहलाता है, बाहरी स्तर, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो रहा है एक्टोडर्म में? यहाँ पे बीच में क्या होगी? बीच में मीजोडर्म होगी, ठीक है, मीसोडर्म, यहाँ पे बीच में मीसोडर्म होगी। और मीसोडर्म के बाद क्या होगी? मीसोडर्म के बाद एंडोडर्म होगी। फिर इसके बाद क्या होगी? अंदर की तरफ क्या होगा? एंडोडर्म, है ना, एंडोडर्म अंदर ये होगी, बीच में ये होगी और सबसे बाहर ये होगी, ठीक है। अब बात ये है भाई कि जिन जंतुओं में, अगर हम जिन जीवों की बात करते हैं, जंतुओं की बात करते हैं, जिन जंतुओं में ये तीनों मिलती हैं, यानी कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ये तीनों मिलती हैं, वो क्या कहलाते हैं जंतु? त्रिकोरिक, ठीक है। क्या कहलाएंगे जंतु? त्रिकोरिक कहलाएंगे, यानी कि ट्रिप्लोब्लास्टिक, जिसमें ये तीनों की तीनों लेयर मिल रही हैं, ठीक है। इस तरीके से सबसे बाहर ये क्या हो गई है? एक्टोडर्म, ठीक है, एक्टोडर्म हो गई। उसके अंदर क्या है? ये मीजोडर्म हो गई, और सबसे अंदर क्या है? ये एंडोडर्म हो गई, ठीक है। यानी कि ये क्या कहलाएगा? ट्रिप्लोब्लास्टिक कहलाएगा, ठीक है, ओके। अब अगर हम इसकी बात करते हैं, ठीक है, ओके, द्विकोरिक संगठन है ना, यानी कि डिप्लोब्लास्टिक की अगर हम बात करते हैं तो डिप्लोब्लास्टिक में क्या होता है, इनमें क्या होता है, जो, जिनमें क्या है, ऐसे जीव जिनमें एक्टोडर्म, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, एक्टोडर्म और एंडोडर्म दोनों पाई जाती, दो पाई जाती हैं, ऐसे को क्या बोलेंगे अपन? इनको हम बोलते हैं द्विकोरिक, द्विकोरिक जंतु, ठीक है। ऐसे को क्या बोलेंगे हम? द्विकोरिक जंतु बोलेंगे, ठीक है, जिनमें एक्टोडर्म और एंडोडर्म पाई जाती हैं, और जिनमें तीनों पाई जाती हैं उनको क्या बोलेंगे हम? त्रिकोरिक जंतु बोलते हैं, ठीक है। मतलब यहां पर क्या है, एक्टोडर्म हो गई है, एक्टोडर्म, और उसके बाद क्या है, सीधे ये एंडोडर्म, एंडो। यहां पे जो ये मीजोडर्म है, ये जो मीजोडर्म है, ये क्या है, एब्सेंट है, ये नहीं है, ठीक है। उफ, ओके, ठीक है। अब ये जो स्तर है, ये जो स्तर है कौन सा, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, ठीक है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, ये जो स्तर है इनके बीच में, हाँ, इनके, इन स्तरों के बीच ये जो है इनके बीच में क्या होता है, ये जो स्तर है इनके बीच में जेलीनुमा, जेली नुमा एक पद्धति, एक क्या होता है, पदार्थ होता है। इनके बीच में यहाँ पर जेलीनुमा एक पदार्थ होता है, मीजोडर्म नहीं होती है। क्या है ये, जेलीनुमा पदार्थ, ठीक है। इनके बीच में क्या है, जेलीनुमा पदार्थ है एक। ओके, यहाँ तक सबको क्लियर है? हम्म, किसी को यहाँ पे कोई डाउट? और इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं हम? हाँ, एक और चीज, ये जो जेलीनुमा पदार्थ होता है इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं मीजोगीलिया, मीजोगीलिया, ठीक है। इसको क्या बोला हमने, मीजोगीलिया बोला। ओके, किसी को कोई डाउट? यहाँ तक सब क्लियर है ना? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, ओके, आगे बढ़ते हैं और इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलो एक बार इसका एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल क्या है इसके? एग्जाम्पल आ गए भाई अपना पोरीफेरा, हाँ पोरीफेरा हो गया, ठीक है, कोलियंट्रेटा हो गया और टीनोफोरा हो गया, ठीक है। और अगर किसकी बात करें हम, अपने त्रिकोरिक की बात करें, हाँ यहाँ त्रिकोरिक की बात करें तो इसमें कौन आएगा? प्लेटी हेलमेंथिस से, प्लेटी हेलमिन्थिस, इस प्लेटी हेलमिन्थिस से लेके कहां तक, कॉर्डेटा, ठीक है, प्लेटी हेलमिन्थिस से लेके कॉर्डेटा तक किसमें आते हैं, त्रिकोरिक में आते हैं। और पोरीफेरा, कोलेंट्रेटा और ये टीनोफोरा किसमें आते हैं अपने, द्विकोरिक, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो द्विकोरिक, ठीक है, ये क्या है, जेलीनुमा पदार्थ है, मीजोगिलिया जिसको बोला है हमने, ठीक है। और यहाँ क्या है देखो, एक लेयर, दो लेयर और तीन लेयर, तीनों क्या है, वेल डिफाइंड है, ठीक है, तीनों क्या है, वेल डिफाइंड है यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या है अपना, द्विकोरिक और त्रिकोरिक। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो फिर आता है अगला हमारा प्रगु, प्रगुहा यानी कि सिलोम आता है, ठीक है। अगर हम सिलोम की बात करते हैं तो भाई शरीर की देह भित्ति यानी जो बॉडी वॉल होती है, हम्म, और आहार नाल भित्ति यानी कि गट वॉल जो होती है, इसके बीच में क्या होता है, खाली जगह होती है, इसके बीच में क्या है? खाली जगह है, ठीक, जिसको हमने प्रगुहा या सिलोम कहा। क्या कहलाती है? प्रगुहा या सिलोम कहलाती है। अब इन खाली जगह में अंतरंग अंग यानी कि होलो ऑर्गन्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये जो खाली जगह है बॉडी वॉल और आहार नाल के बीच में, इनको क्या बोला जाता है? प्रगुहा बोला जाता है या सिलोम। और ये जो खाली जगह इनके बीच में होती है उसको होलो ऑर्गन बोला जाता है, वहां होलो ऑर्गन पाए जाते हैं। हम्म, ऐसे अंग जो अंदर से खोखले होते हैं, ये क्या होते हैं? अंदर से खोखले होते हैं, ठीक है, और अंतरंग या वाइसरल ऑर्गन्स कहलाते हैं ये, ठीक है, अंतरंग या वाइसरल ऑर्गन्स कहलाते हैं, क्योंकि ये होलो मतलब क्या है? खोखला, ठीक है, मतलब इसके अंदर कुछ नहीं है, ये खाली है, तो इनको क्या बोलेंगे हम? वाइसरल ऑर्गन या अंतरंग ऑर्गन, ठीक है। जैसे कि हमारा हार्ट हो गया, फेफड़ा हो गया, लीवर है, मस्तिष्क है आदि, ये हमारे एग्जाम्पल है। हम्म? ओके, अगर इसके एग्जाम्पल देखे जाएं तो प्रगुहा के एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं? इसके एग्जाम्पल हो गए भाई एनिलिडा, एनिलिडा, ठीक है, और मोलस्क, ठीक है, और कॉर्डेट, ठीक है, एक्सेट्रा, ये इसके एग्जाम्पल हो गए। ओके, देखो अब सीलोम के आधार पर ये तीन प्रकार के होते हैं। हम्म, सीलोम के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं ये। पहला अगुही की है, अगुही की है, ठीक है, यानी कि एसीलोमेट होता है। यहाँ क्या होता है? ऐसे प्राणी जिनमें प्रगुहा नहीं होती उन्हें अगुहिकीय कहते हैं, जैसे एक, दो, तीन और चारवें संघ। ये जो संघ है हम आगे चल के कंटिन्यू में पढ़ेंगे क्या होते हैं, तो इतना याद रखो, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथे संघ के प्राणी। अब एक, दो, तीन ये द्वितीय कोरिक होते हैं, इनमें मीजोडर्म होता है, ठीक है, इनमें मीजोडर्म होता है, होता नहीं है, इनमें मीजोडर्म नहीं होता है। तो सीलोम कहाँ से बनेगा, बात ये है, जब उसमें मीजोडर्म ही नहीं है, ठीक है, तो वहां सीलोम कैसे बनेगा? हम्म, लेकिन चौथा संघ जो होता है त्रिकोरिक होता है, ठीक है, और इसमें मीजोडर्म होता है, लेकिन ये मीजोडर्म टूटता ही नहीं है, तो सीलोम कहाँ से बनेगा? फिर से वही दिक्कत है, सीलोम कैसे बनता है? सीलोम मीजोडर्म के टूटने पे ही तो बनता है ना, ठीक, तो यहाँ तो मीजोडर्म है ही नहीं पहले, दूसरे, तीसरे में, ठीक है, तो कैसे ये सीलोम कहाँ से आएगा, ठीक। और चौथे संघ त्रिकोरिक होता है और उसमें जो मीजोडर्म होता है वो टूटता ही नहीं है, तो भाई सीलोम कहाँ से बनेगा यहाँ पे? अब इसमें भी सीलोम नहीं बनता है, मतलब कि ये चारों संघ अगुहिकीय यानी कि ए सीलियोमेट है। ए मतलब अ मतलब नहीं, ठीक है। दूसरा आता है प्रगुहिकीय यानी कि सीलोमेट। यहाँ पर क्या होता है, ऐसे प्राणी जिनमें मीजोडर्म के टूटने से प्रगुहा बनती है, ठीक है, यानी सिलोम बनता है। सिलोम कब बन, कब बनता है? जब मीजोडर्म टूटती है। हम्म, इनको क्या बोलते हैं? प्रगुहिकीय कहते हैं। इनमें वास्तविक प्रगुहिकीय भी कहते हैं इन्हें। ये प्रगुहा मीजोडर्म स्तर से स्तरीय होता है, जैसे कि छह से ग्यारहवें संघ तक प्रगुहिकीय कहलाते हैं। हम्म, छह से ग्यारह, ग्यारह ही तो संघ है। हम्म, तो इनके बारे में बात हो रही है। चलो आगे देखते हैं। ऐसे फिर क्या आता है, कूट गुहिकीय यानी कि सीडोसिलोमेट। यहाँ क्या होता है, ऐसे प्राणी जिनमें प्रगुहा मीजोडर्म का एक्टोडर्म की तरफ खिसकने से बनता है। यहाँ पे सीलोम कैसे बन रहा है, जब ये जो मीजोडर्म है वो एक्टोडर्म की तरफ खिसक जा रही है तब बन रहा है, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल क्या है, जो फिफ्थ फाइलम है यानी पांचवा संघ है वो इसका एग्जाम्पल है। ओके, ठीक है। देखो अगर हम बात करते हैं, हमने सबसे पहले मैं क्या बात करी भाई, देखो यहाँ क्या है, प्रगुहा नहीं होता है इन्हें कहते हैं, और इतना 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 इतना, यहाँ मीजोडर्म होता ही नहीं है, ठीक है। यहाँ क्या है, मीजो, तीन लेयर्स होती है ना अपने पास, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। एक्टो, मीजो, एंडो। यहाँ पर क्या है, ये जो मीजोडर्म है, ये वाली जो मीजोडर्म है ये क्या है, नहीं है पहले वाले में, ठीक है। दूसरे वाले में क्या होता है भाई, दूसरे वाले में वो कह रहा है कि ये तीनों तो हैं, ठीक है, एक्टो भी है, मीजो भी है और एंडो भी है, तीनों हैं। लेकिन यहाँ दिक्कत क्या है कि ये जो मीजोडर्म है ये क्या है, ब्रेक नहीं होती है, ठीक है, ये टूटती नहीं है। जब ये टूटेगी नहीं तो सीलोम कैसे बनेगा, ठीक। अब तीसरा वाला क्या बोल रहा है, ये तीसरा वाला जो है भाई, ठीक है, यहाँ तीसरा वाला क्या है कि भाई ऐसे प्राणी जिनमें मीजोडर्म क्या होता है, एक्टोडर्म की तरफ खिसकने लगता है, यानी कि ये क्या है अपना, ये एक्टो है, मीजो, एंडो, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, ये जो है मीजोडर्म ये कहाँ खिसकने लग गया है, एक्टोडर्म की तरफ खिसकने लग गया है, ठीक है। ये क्या हो गया, सीडो सीलोमेट हो गया। यहां तक सबको समझ में आया? हाँ चलो क्लियर सबको, आगे बढ़ते हैं। ये देखो सीलोमेट्स, ये तीनों चीजें मैंने समझा दी हैं आपको, है ना। ये क्या हो रहा है देखो, इसकी तरफ खिसक रहा है, उसमें तीनों है, ठीक, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब आता है खंडी भवन यानी कि सेगमेंटेशन, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, जब शरीर को खंडों में बांट दिया जाता है तो उसे खंडी भवन कहा जाता है, ठीक है। कोई भी शरीर है, ये कोई चीज का शरीर है, इसको खंड में बांट दिया है यानी उसके पार्ट्स कर दिए हैं, ठीक है। तो क्या कहलाएगा वो? खंडी भवन कहलाएगा, ठीक है। ये दो प्रकार का होता है, इसके टू टाइप होते हैं, ठीक। पहला क्या है, सतही खंडी भवन, हम्म सतही खंडी भवन यानी कि सरफेस सेगमेंटेशन, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है, जब सिर्फ शरीर के सतह का, यानी कि जो अगर शरीर है उसके सतह का खंडी भवन किया जाता है, यानी कि ऊपरी सरफेस जो होती है उसका, उसको सेगमेंटेड किया जाता है, ठीक है, उसके अंगों को नहीं किया जाता है, ऊपर ऊपर से कर देंगे पर अंदर से नहीं करेंगे। तो ऐसे खंडी भवन को हम क्या कहते हैं, सतही खंडी भवन कहते हैं, ठीक है। और जिसका एग्जाम्पल क्या है, कोलिएंट्रेटा या सीलिएंट्रेटा, ठीक है। फिर देखो अब क्या आता है, वास्तविक खंडी भवन यानी कि ट्रू सेगमेंटेशन। अब यहाँ पे क्या होता है, जब शरीर के सतह के साथ साथ अंगों का भी खंडी भवन कर दिया जाता है, मतलब ऊपर से तो कर रहे हैं और अंदर से भी कर रहे हैं, पूरा कर रहे हैं, ठीक है, तो उसको वास्तविक खंडी भवन कहते हैं, जैसे कि एनालिडा, ऑर्थोपोडा और कॉर्डेटा, ये इसका एग्जाम्पल है। ये सब चीजें आगे पढ़ेंगे हम, बिल्कुल बेफिक्र रहिए। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> फिर आता है पृष्ठ रज्जु, ठीक है। अगर हम पृष्ठ रज्जु की बात करते हैं तो इसको क्या बोलते हैं हम, नोटोकॉर्ड बोलते हैं, ठीक है। अब ये नोटोकॉर्ड जो होता है, हो थक गए, अब ये जो नोटोकॉर्ड होता है ये दो में होता है, ठीक है। पहला क्या कहलाएगा, दो तरीके का, एक ये किसमें पाया जाएगा, एक तो नॉन कॉर्डेटा होता है, ठीक है, नॉन कॉर्डेटा, ठीक, और दूसरा कॉर्डेटा। दो तरीके के होते हैं हमारे पास, है ना, कॉर्डेटा, ठीक है। अब ये जो पृष्ठ रज्जु है, ठीक है, यानी कि जो नोटोकॉर्ड है, इसका क्या सीन है भाई, ये जो होती है यहाँ पर नोटोकॉर्ड, ठीक है, नोटोकॉर्ड यहाँ पर नहीं पाई जाती है, नहीं पाई जाती है, ठीक है। नॉन कॉर्डेट्स में क्या होता है, नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती है। लेकिन अगर कॉर्डेट्स की बात करते हैं तो यहाँ पर ये पृष्ठ रज्जु यानी कि क्या है अपना नोटोकॉर्ड, ये क्या है, पाई जाती है, ठीक है, अब सवाल आता है जो नोटोकॉर्ड है, ठीक है, जिनमें नहीं पाई जाती है उसके एग्जाम्पल क्या है, ठीक है, इसके एग्जाम्पल क्या है? तो भाई इसके एग्जाम्पल क्या है? पोरीफेरा, संघ पोरीफेरा, और दूसरा क्या है? हेमी कॉर्डेटा। ठीक है, ये इसके एग्जाम्पल हो गए। अब अगर इसकी बात करें कि इसके एग्जाम्पल क्या है, तो भाई एक संघ, कौन सा संघ? कॉर्डेटा। ठीक है, सिर्फ एक संघ जो इसका है कॉर्डेटा। ठीक है, ओके, हम्म, अब क्या रह गया, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। हम्म, पृष्ठ भाग पर कठोर लचीली छड़ाकार जैसी संरचना मिलती है जिसे पृष्ठ रज्जु कहा जाता है, यानी कि यहाँ पर। ठीक है, यह पृष्ठ रज्जु जिन जंतुओं में मिलती है उन्हें रज्जु की यानी कि कॉर्डेट्स कहते हैं। ठीक है, और जिनमें नहीं मिलती है उन्हें अरज्जु की यानी कि नॉन कॉर्डेट्स। यहाँ देखा हमने नॉन कॉर्डेट और कॉर्डेट, है ना, ठीक है ना। एक से दस संघ के जंतु अरज्जु की होते हैं, एक से लेके दस, और हमें किनकी बात करनी है? ग्यारह की बात करनी है। ग्यारहवां संघ या कॉर्डेटा के जंतु रज्जु की होते हैं, यानी कि ये नोटोकॉर्ड जो है सिर्फ उनमें पाई जाती है। ओके, चलो ठीक है, अब बात करते हैं प्राणियों का वर्गीकरण। ठीक है, तो भाई यहाँ पे लिखा है कि प्राणियों का विस्तृत वर्गीकरण उपयुक्त वर्णित मौलिक लक्षणों के आधार पर किया गया है। ठीक है, जिसका वर्णन इस अध्ययन के शेष भाग में किया गया है। ठीक है, यानी कि जितने भी वर्गीकरण हैं इस जो, जो भी हम इसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं उसमें एक एक करके ये सब चीजें आप पढ़ोगे। हम्म, चलो फिर क्या आता है हमारे पास, आ गया भाई संघ पोरीफेरा। तो यहाँ पर आप ये पोरीफेरा की आप फोटो देख सकते हो, थोड़ा अजीब सा नहीं लग रहा है, है ना? ठीक है, कोई बात नहीं, चलो इसके बारे में बात करते हैं। हाँ, अब ये जो पोरीफेरा है, ये जो पोरीफेरा है ये किसमें आता है? Animal kingdom में। ठीक है, हमें मालूम है animal kingdom. ठीक है, animal kingdom में आता है ये। ठीक, यहाँ पर हम इसके गुणों के बारे में बात करेंगे कि इसके गुण क्या हैं, हम इसके गुणों के बारे में बात करेंगे। ठीक है, ओके, तो चलो अगर हम इसके गुणों के बारे में बात करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमको ये जानना जरूरी है कि भाई पोरीफेरा जो है इसका मतलब क्या है। हम्म, कि जो पोरीफेरा है इसका मतलब क्या है। तो ये जो पोरीफेरा है ना, ये दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, पोरी और फेरा। पोरी का मतलब क्या होता है? पोर, यानी कि छिद्र। ठीक है, तो हम कह सकते हैं भाई कि पोरीफेरा जो है, पोरीफेरा ये क्या है? दो शब्दों से मिलके बना है, दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है। कौन से हैं? पोरी प्लस फेरा, ठीक है। जहां पर पोरी का मतलब क्या होता है? पोर्स यानी कि छिद्र, इसका मतलब क्या है? छिद्र, ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं? हम बोल सकते हैं कि इनकी ये क्या है? छिद्र युक्त होते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट हमारे पास क्या आ गया? ये क्या होते हैं? छिद्र युक्त होते हैं, ठीक है, या रंध्र बोल सकते हैं, ठीक है। और इनकी बॉडी कैसी होती है? स्पॉन्ज की तरह होती है, ठीक है। इनका जो बॉडी है वो कैसा है? स्पंज की तरह है। चलो ठीक है, अब हमें इनकी बॉडी के बारे में पता चल गया कि इनकी बॉडी कैसी होती है। चलो ठीक है, अब इसका मतलब अगर आप किसी से मिले, ठीक है, आपकी क्लास में कोई नया बच्चा आता है तो आप क्या करोगे? सबसे पहले उसका नाम पूछोगे कि भाई तुम्हारा नाम क्या है, है ना। तो उसने अपना नाम क्या बताया आपको? पोरीफेरा बताया। फिर कुछ नाम ऐसे होते हैं, अरे आपका नाम ये है, इस नाम का मतलब क्या है, यही पूछते हैं हम सबसे पहले, हाँ कि तुम्हारे नाम का मतलब क्या है, ठीक है। तो क्योंकि यूनिक सा नाम है तो इसका नाम भी यूनिक है, पोरीफेरा। तो इसने कहा कि भाई मेरे नाम का, मेरा जो नाम है दो शब्दों से मिलकर बना है, पोरी और फेरा, मतलब कि मेरी बॉडी पे क्या है, छिद्र मौजूद है, ठीक है। तो इसके हमें इसका नाम पता चल गया और उसका मतलब भी पता चल गया। अब ठीक है, अगर उसका नाम पता चल जाता है फिर हम पूछते हैं कि यार तुम कहाँ से हो, तुम कहाँ रहते हो, है ना। तो इसी तरह अब इससे भी पूछेंगे हम तुम कहाँ रहते हो। तो अगर हम इसके आवाज की बात करते हैं, हम्म, इसकी आवाज की बात करते हैं कि भाई तुम कहाँ रहते हो, हमने इससे पूछा तो इसने क्या बताया कि मैं जल में रहता हूँ, ठीक है। उसने तो हमने बोला ठीक है जल में तो रहते हो, आपसे कोई पूछे कहाँ रहते हो, कि आप कोई बोलेगा मैं यूपी में रहता हूँ, कोई बोलेगा मैं बिहार में रहता हूँ, कोई कहीं रहता हूँ, कोई कहीं रहता हूँ, ठीक है। तो इसने भी बोला मैं जल में रहता हूँ, लेकिन फिर हमने पूछा आप जल में तो रहते हो लेकिन जल में कहाँ रहते हो, मतलब आप यूपी में तो रहते हो पर यूपी में कहाँ रहते हो। तो अलग अलग जगह के नाम बताओगे आप लोग कि मैं यहाँ का हूँ, अलीगढ़ का हूँ, या मुजफ्फरनगर का हूँ, या बरेली, बदायूं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो इसने कहा कि मैं जल में हूँ लेकिन जल में मैं लवणीय जल में हूँ, ठीक है। कहाँ बताया इसने? लवणीय जल में, ठीक है, ओके, यहाँ पर है ये, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज याद रखनी है कि भाई सारे पूरे, सारे के सारे स्पॉन्जेस में से एक स्पॉन्ज है जिसका नाम क्या है? स्पॉन्जिला, ठीक है। ये अकेला एकमात्र ओनली एंड ओनली ऐसा स्पॉन्ज है जो स्वच्छ जल में पाया जाता है, ठीक है। कौन सा? लो जी हम स्टार मार्क बना देते हैं, स्पॉन्जिला, ठीक है, ये अकेला ऐसा है जो कहाँ पाया जाता है? स्वच्छ जल में। ये क्वेश्चन आ सकता है कि उस पोरीफेरा का नाम बताओ जो स्वच्छ जल में पाया जाता है, तो नाम याद कर लो स्पॉन्जिला। ठीक है, ये वन मार्क में क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, चलो ठीक है, ये हो गया अब, है ना। अब हमें पता चल गया है कि भाई अच्छा इसका घर कहाँ पर है। ठीक है, चलो ठीक है, अब जब घर पता चल गया है तो अब हम देखते हैं, क्या देखते हैं अब हम कि इसका शरीर कैसा है। हम्म? अब ये animal kingdom के अंदर आता है, तो animal kingdom के अंदर कौन आते हैं? जो मल्टी सेलुलर होते हैं। ठीक है, यानी कि जो बहुकोशिकीय होते हैं, बहुकोशिकीय है ना, यानी कि मल्टी सेलुलर। ठीक है, तो इसका मतलब ये पता चल गया कि भाई animal kingdom में वो लोग आएंगे जो क्या है, बहुकोशिकीय हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये कौन है? बहुकोशिक हैं, बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय। ठीक है, अब यहाँ पर ट्विस्ट क्या आता है भाई कि ये है तो बहुकोशिकीय, लेकिन इनमें जो संगठन का स्तर है वो कौन सा है? हाँ, कोशिकीय स्तर है इनमें। ठीक है, इनमें संगठन का स्तर है कोशिकीय संगठन का स्तर, कोशिकीय संगठन का स्तर। ठीक है, यानी कि यहाँ जो कोशिका है वो समूह नहीं बनाती है, कोशिकाएं अलग-अलग होती हैं। ठीक है, अगर वो कोशिकाएं जो है, ये जो सेल्स हैं अगर एक साथ हो गई, इन्होंने ग्रुप बना लिया तो तो ये ऊतक बना देंगी, यानी कि टिश्यू बना देंगी। ठीक है, अगर टिश्यू बना देंगी तो हम इसको क्या ऊतकीय संगठन का स्तर बोलेंगे, लेकिन यहाँ क्या है, कोशिकाएं एक दूसरे से अलग हैं, तो यहाँ पर क्या है, कोशिकीय संगठन का स्तर पाया जाता है इनमें। ठीक है, ठीक है, चलो फिर क्या आता है भाई, आ, फिर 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 आता है कि भाई हम इसकी क्या बात करते हैं, हमने सममिति की बात करी थी, है ना, पेज पलट देते हैं। चलो फिर हम यहाँ कितना आ गया था, चार, यहाँ आएगा पांच नंबर। हम इसकी सममिति की बात करते हैं। ठीक है, सममिति की बात करें तो अगर हम इसको अक्ष पे से काटते हैं, हम्म, हम इसको अक्ष पे से काटते हैं तो ये बिल्कुल भी बराबर भागों में नहीं कटता है। ठीक है, यह बराबर भागों में नहीं कटता है, भागों में नहीं कटता है। ठीक है, ठीक है, इसका मतलब इसमें कौन सी सममिति हो गई, असममिति, यानी कि एसिमेट्री। ठीक है, यहाँ क्या पाई गई, असममिति, जिसको हम क्या कहते हैं, एसिमेट्री।
ठीक है, अब अगर इसके भ्रूणीय स्तर की बात करते हैं हम, ठीक है, तो इसमें दो स्तर होते हैं। भ्रूणीय स्तर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर दो स्तर पाए जाते हैं, ठीक है, दो स्तर पाए जाते हैं। इसी वजह से इनको क्या बोलते हैं हम, इनको द्विकोरिक जीव। ठीक, ठीक है, चलो अब अगर इनके हम पाचन तंत्र की बात करते हैं कि ये इनके डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, तो ये क्या करते हैं भाई, ये क्या है, अंतः पाचन है इनके पास। ठीक है, कौन सा सिस्टम है, अंतः पाचन तंत्र। ठीक है, इनके पास ये है। ठीक है, ओके। अब अगर हम इनको किसकी रंध्र की बात करते हैं इनमें, हम्म, इनमें अगर रंध्र की बात कर रहे हैं हम, तो रंध्र कैसे हैं, दो प्रकार के हैं। रंध्र कैसे हैं, दो प्रकार के हैं। ठीक है, चलो ठीक है, ओके। अब चलो एक काम करते हैं, एक छोटा सा डायग्राम बना के देखते हैं। हम्म, बनाए डायग्राम, चलो ठीक है, एक छोटा सा डायग्राम बनाते हैं। हम्म, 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 चलो यही बना देते हैं। लो, ये ऐसे है, लो जी, ये क्या है अपना स्पॉन्ज है, पोरीफेरा। ठीक है, ये पोरीफेरा का एक क्या है, जीव है। ठीक है, ठीक है। अब ये जो पोरीफेरा होता है ना, इसके ऊपर ऐसे छोटे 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 क्या होते हैं, ऐसे छिद्र होते हैं। ठीक है, छोटे छोटे छिद्र ये हो गए, और एक बड़ा सा छिद्र ये होता है। ठीक है, अब हमें मालूम है कि ये कहाँ रहता है, जल में रहता है, ये जल में है, देख लो। ठीक है, ये जल में आ गया। अब क्या होता है कि ये जो छोटे, ये जो छोटे छोटे वाले छिद्र होते हैं ना, तो इन छोटे छिद्रों को क्या बोलते हैं हम, इन छोटे छिद्रों को हम क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं ऑस्ट्रिया। ठीक है, इनको बोला हमने ऑस्ट्रिया। और इनका कार्य क्या है, अंतःग्रहण का, अंतःग्रहण। ठीक है, इनका काम क्या है, अंतःग्रहण का काम है ऑस्ट्रिया का। ठीक है, ये जो छोटे छोटे वाले पोर्स होते हैं इनका। ठीक, अब हमने क्या बोला कि इनमें दो रंध्र हैं, यानी कि दो क्या है, छिद्र हैं, दो तरीके के। हम्म, तो एक क्या हो गया हमारे, ये छोटा वाला छिद्र हो गए। ठीक है, इनको लिख देते हैं, चलो छोटे छिद्र, छोटे छिद्र, ठीक है, ये वाले छोटे छिद्र हो गए जिसको हमने क्या बोला, ऑस्ट्रिया बोला, और इनका काम क्या है, अंतःग्रहण का, मतलब भोजन को अंदर लेना, ठीक है, इन छोटे छोटे जो पोर्स हैं इनसे। अब दूसरा क्या है हमारे पास, ये बड़ा वाला है, ठीक है, इसको दूसरे कलर से लिख देते हैं, चलो हम ब्लू नहीं, व्हाइट भी नहीं, चलो ग्रीन ले। अभी जो बड़ा वाला छिद्र है, ठीक है, बड़ा छिद्र, ठीक है, वहां ऐसा मत लिख देना छोटा छिद्र बड़ा छिद्र, ये मैं आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ, ठीक है, वहां मत लिख देना बिल्कुल भी ऐसा। अब ये क्या है, वहां क्या लिखोगे सिर्फ आप कि छोटे वाले जो पोर हैं इसको ऑस्ट्रिया कहते हैं, बस इतना लिखोगे, ठीक है, ठीक है ना। और जो बड़ा वाला छिद्र है इसको बता देती हूँ अभी क्या बोलते हैं। ये जो बड़ा छिद्र है, ठीक है, ये किस काम आता है, ये का, अच्छा बाद में बताती हूँ, पहले बता देती हूँ इसको क्या बोलते हैं। इसको हम बोलते हैं ऑस्कुलम, ऑस्कुलम, ठीक है, इसको बोला हमने ऑस्कुलम। और इसका काम क्या होता है कि इन छोटे वाले छिद्रों का काम क्या है, देखो अच्छा अगर हम इंसान भी हैं, ठीक है, हम क्या करते हैं, हम खाना खा रहे हैं, हाँ हमने खाना खाया या हमने ब्रीदिंग करी, ऑक्सीजन ली अंदर, ठीक है, जब हमने ऑक्सीजन ली है तो उसको बाहर भी तो निकालेंगे ना, ठीक है, इनहेल ऑक्सीजन की है और बाहर क्या निकालिए, कार्बन डाइऑक्साइड। ऑक्सीजन लिया तो वो क्या है कि वो हमारे फायदे की चीज है, ठीक है, लेकिन जो कार्बन डाइऑक्साइड हमने बाहर निकाली है वो क्या है, अपशिष्ट पदार्थ है जो हमारे शरीर को जिसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। ऐसे ही जब हम खाना खाते हैं तो क्या होता है, हम पोषण वाली चीजें अपने मुंह के थ्रू लेते हैं, ठीक है, और क्या करते हैं, जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं वो शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है, जिसके हमारे शरीर को नीड नहीं होती है। तो भाई ये भी तो खाना खाता है, ये भी तो गैस लेता है, है ना, तो इसको भी तो अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने की जरूरत होगी। तो ये क्या करता है कि जो छोटे छिद्र होते हैं, है ना, जिन्हें हम ऑस्ट्रिया कहते हैं, इससे अंतःग्रहण करता है भोजन को। इससे क्या किया, भोजन को अंदर लिया। और ये जो बड़ा वाला छिद्र है जिसको हम ऑस्कुलम कहते हैं, इससे क्या करता है ये, इससे ये जो अपने अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालता है, ठीक है, अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकाल देता है ये ऑस्कुलम से। हम्म, क्लियर बिल्कुल। इसीलिए मैंने यहाँ पे बोला है कि इसके पास दो प्रकार के रंध्र होते हैं, एक छोटा और एक बड़ा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर सबको, कोई डाउट तो नहीं है ना? चलो ठीक है, ओके, यहाँ तक क्लियर सबको, तो कोई डाउट नहीं, हम आगे बढ़ते हैं, है ना, ठीक है, चलो हम्म ओके, चलो। अब क्या होता है भाई, अगर हम इसके किसकी बात करते हैं, जल परिवहन तंत्र की बात करते हैं, जल परिवहन तंत्र, या फिर क्या बोलते हैं उसको हम? उसको हम बोलते हैं दूसरा नाल तंत्र, ठीक है। और इसको हमने इंग्लिश में क्या बोला? कैनाल सिस्टम बोला इसको, ठीक है। क्या बोला? कैनाल सिस्टम, ठीक है। अब चलो इसको हम नेक्स्ट पेज पे समझते हैं, ठीक। चलो अब इसको हम नेक्स्ट पेज पे समझते हैं। मैं एक डायग्राम बना देती हूँ। ठीक है, चलो यहाँ बनाते हैं। हम्म, ठीक है, ओके, ऐसे ये हो गया डायग्राम हमारा, ठीक है। ठीक है, चलो ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इसके बाहर बॉडी में इस तरीके से छोटे छोटे छिद्र हैं, ठीक है। ये छोटे छोटे छिद्र हो गए इसके बाहर वाली बॉडी पे, और यहाँ क्या है, ये बड़ा छिद्र है, ठीक है। हमने छोटे छिद्र को क्या कहा था? ऑस्ट्रिया कहा था, और बड़े को क्या कहा था? ऑस्कुलम कहा था, ठीक है। तो चलो लिख देती हूँ ताकि आप भूलो ना। ये क्या है? ऑस्ट्रिया, ठीक है। ये क्या है? ऑस्कुलम, ठीक है। ये हो गया। अब इसके बीच ये क्या है? ये क्या है? खाली जगह है ना। ये क्या है? ये है खाली जगह, ठीक है। और जो खाली जगह होती है उसको हम क्या बोलते हैं? गुहा बोलते हैं, है ना। क्या बोलते हैं उसको हम? गुहा बोलते हैं। लेकिन ये किसकी गुहा है? ये क्या है? स्पंज है। तो हमने इसको क्या बोला? स्पंज गुहा बोला, ठीक है। तो क्या है ये? स्पंज गुहा, जिसको हम क्या बोलते हैं? स्पंज सील, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, अगर हमने किसकी बात करी है, हमने जल परिवहन तंत्र यानी नाल तंत्र की बात करी है, तो यहाँ क्या है, ये कैनाली तो बन रही है अंदर, खाली है तो कैनाली तो बन रही है, और यहाँ क्या हो रहा है, जल परिवहन तंत्र, यानी कि ये जो ऑस्ट्रिया है इससे क्या हो रहा है, जल अंदर आ रहा है, ऑस्ट्रिया की मदद से जल अंदर आ रहा है, ठीक। और यहाँ से क्या हो रहा है, अपशिष्ट पदार्थ बाहर जा रहे हैं, ठीक है। तो जो इसका परिवहन तंत्र है वो क्या कर रहा है कि भाई यहाँ से आ रहा है और यहाँ से जा रहा है, समझ रहे हैं आप। तो इसमें जल परिवहन तंत्र भी मौजूद है। लेकिन बात यह है कि भाई ये जो नाल तंत्र होता है, ये अभी आप बाद में पढ़ोगे कि ये तीन भाग से बना होता है, तीन भाग से बना होता है। ये आप आगे चल के बड़ी क्लासेस में पढ़ोगे, ठीक है, बड़ी क्लास में, ठीक है, चलो ओके। हम्म, चलो ये बात हो गई है। अब क्या देखते हैं हम, अब देखते हैं भाई कि हम इन जीवों को क्या बोलते हैं। कौन सा नंबर है, नाइन हो गया, टेन, कि ये क्या होते हैं, ये क्या होते हैं? इन जीवों को हम कहते हैं भाई द्विलिंगी जीव, द्विलिंगी जीव होते हैं ये, ठीक है। या फिर इनको क्या बोलते हैं हम, उभयलिंगी, उभयलिंगी, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि भाई यहां पर क्या है, नर और मादा दोनों इसी में पाए जाते हैं, ठीक है, ओके, ठीक है। अब यहां पर क्या होता है, अगर हम संतति के निर्माण की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहां पर अगर आप संतति के निर्माण की बात करते हो तो ये दो प्रकार से होती है, ठीक है। यहाँ पर संतति दो प्रकार से होती है, लैंगिक भी होता है और अलैंगिक भी होता है इसमें, ठीक है। तो ये दो प्रकार हो गए, दो प्रकार कौन से हैं दो प्रकार भाई, अलैंगिक, अलैंगिक जनन, ठीक, और दूसरा कौन सा हो गया, लैंगिक जनन, लैंगिक जनन, ठीक है। अब अलैंगिक जनन में क्या होता है, यहाँ पे अलैंगिक जनन में यहाँ पर क्या होता है भाई, विखंडन की क्रिया होती है, ठीक है। क्या हो रही है, विखंडन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। यानी कि अगर इसका कोई भी पार्ट कहीं भी गिर गया वहीं पे नया पौधा उग जाएगा, समझ गए, अब नया नया जीव उग जाएगा मतलब, ठीक है। और यहाँ पे लैंगिक में क्या होता है कि भाई यहाँ पर युग्मक संलयन होता है, युग्मक संलयन की क्रिया होती है यहाँ पे, संलयन यानी नर और मादा युग्मक का संलयन यहाँ पे होता है। तो जब यहाँ पे संलयन होता है उससे क्या बनता है भाई, युग्मनज बनता है, ठीक है। इससे क्या बना, युग्मज युग्मनज बना। लेकिन यहाँ पे युग्मनज के बाद भ्रूण नहीं बनता है, समझ रहे हो। यहाँ पर युग्मनज के बाद हमने क्या पढ़ा है अब तक कि भ्रूण बनता है युग्मनज के बाद, लेकिन यहाँ पर युग्मनज के बाद क्या आती है, लार्वल अवस्था आती है यहाँ पे, ठीक है। क्या आ गई यहाँ पे, लार्वा अवस्था, ठीक है। इस लार्वा अवस्था के बाद क्या होता है, अब भ्रूण बनता है यहाँ पर, ये चीज है, ठीक है। क्या बना यहाँ पे उसके बाद, अब भ्रूण बना, ठीक है। जब ये लार्वा अवस्था खत्म हो जाती है ना, उसके बाद यहाँ पर भ्रूण बनता है, ओके। इसका मतलब ये है कि हम कह सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर अप्रत्यक्ष परिवर्तन हो रहा है, अप्रत्यक्ष परिवर्तन, ठीक है, अप्रत्यक्ष परिवर्तन हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि हमने क्या पढ़ा अब तक कि भाई युग्मनज के बाद क्या आता है, भ्रूण बनता है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर युग्मनज के बाद लार्वल स्टेज आ रही है, उसके बाद भ्रूण बन रहा है, समझ रहे हो? तो चलो ठीक है, एक बार समझा देती हूँ मैं आपको कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष परिवर्धन में क्या अंतर होता है, ठीक है। परिवर्धन, परिवर्तन लिख दिया है मैंने, उफ भाई क्या हो रहा है ये, आजा पेन आ गया, ठीक है, कहाँ चला गया, उफ अरे भाई, अच्छा यहाँ था, शिट मुझे लगा कि स्लाइड चली गई। परिवर्धन, कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है बहुत ज्यादा। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा चलो उससे पहले मैं आपको एक वीडियो दिखाती हूँ। हम्म ओके, हम कहाँ हैं? यहाँ हैं हम, नहीं, उफ क्या कर रही हूँ मैं, ठीक है सब गड़बड़ हो रहा है। <laughs> ठीक है चलो ये वीडियो देखते हैं। ठीक है, यहाँ पे हमने क्या बात करी थी, उसके अंतःग्रहण की बात करी थी ना, उसके खाना खाने की बात करी थी। ठीक है, तो चलो खाना खाते देखते हैं उसको कैसे खाता है। देखो यहाँ पर एक आदमी क्या है, इसके अंदर वो प्रोसेस दिखाना चाह रहा है आपको, कौन सी, कि भाई हमने अंतःग्रहण की बात करी थी ना कि इन छिद्रों से खाना अंदर जाता है। ये देखो यहाँ पे क्या कर रहा है, केमिकल है इसके हाथ में, ठीक है, ये इस केमिकल को क्या करेगा, देखो इसमें डालने की डाल रहा है, देखो ये दिख रहे हैं आपको छोटे छोटे छिद्र हैं यहाँ पे, दिख रहे हैं इसके ऊपर छोटे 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 दिख रहे हैं ना, ये क्या है, छोटे छिद्र हैं, और ये क्या है, ये बड़ा वाला छिद्र है, है ना। देखो अब क्या करेगा ये, इसने क्या किया कि देखो यहाँ पे इसने पानी में ये जो केमिकल है या जो कुछ भी इसने यहाँ पे डाला, ठीक है, अब इन छिद्रों से ये क्या हो रहा है, अंदर जा रहा है इनके, ठीक है, ये जो केमिकल है तो यहाँ पे जो छोटे छोटे छिद्र है ना, पोर है, इसके थ्रू अंदर जाएगा। ठीक है, अंदर जाएगा तो इसको जल से, जल जो है, जल के थ्रू मतलब पानी के साथ मिलके तो अंदर जाएगा ना ये, क्योंकि ये पानी में है, है ना। पानी में क्या क्या मिल रहा है पानी में इसको, इसको पानी में क्या मिल रहा है कि इसके जो पोषक तत्व है पानी में, ऑक्सीजन है पानी में, सब उसी में तो मिली हुई है, तो ये पानी ही समझ लो उसका खाना है, है ना। अब क्या हो रहा है, जब उस पानी में ये मिल जा रहा है ना केमिकल, ठीक है, तो देखो इन छिद्रों की मदद से ना ये अंदर जा रहा है, और देखो यहाँ से जब अपशिष्ट पदार्थ है देखो बाहर निकल रहे हैं, जितनी जरूरत थी वो उसने ले लिया है, देखो बाहर निकल रहे हैं, ये देख रहे हो आप बड़े वाले छेदों से, है ना, कितना खूबसूरत है भाई। ये जो हमारी प्रकृति है ना, ये जो हमारी प्रकृति है, यकीन मानो बहुत खूबसूरत है, बहुत अलग अलग तरह की चीजें हैं। अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो हर एक छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी चीज बहुत खूबसूरत है। हम्म, देख रहे हो आप कि भाई यहाँ छिद्रों से अंदर गया और यहाँ से बड़े वाले छिद्र से ये बाहर निकल गया, देखो। हम्म, चलो ओके, चलो आगे देखते हैं। अब हमने बात करी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष परिवर्धन की, ठीक, प्रत्यक्ष परिवर्धन, ठीक है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन, ठीक है, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। हमने किसके बारे में बात करी भी कि यहाँ पर क्या होता है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, हमने ये बात करी। तो चलो प्रत्यक्ष परिवर्धन को देख लेते हैं कि क्या होता है। यहाँ पे क्या हुआ भाई, नर है और मादा है, ठीक है, है ना। यहाँ पे भी क्या है, नर है और मादा है, ठीक है। अब नर से क्या मिलेगा हमको, नर युग्मक मिलेगा, ठीक है। इससे क्या मिला, नर युग्मक। इससे क्या मिला, मादा युग्मक मिला, ठीक है, नर युग्मक और मादा युग्मक। यहाँ पे भी यही हुआ, इससे नर युग्मक मिला, नर युग्मक, इससे मादा युग्मक, मादा युग्मक, ठीक है, दोनों से ये मिले हमको, ठीक। अब क्या होता है कि भाई इनका संलयन होगा, इन दोनों का क्या हुआ, संलयन हो गया, ठीक है, नर और मादा युग्मक का यहाँ पे भी हो गया भाई संलयन, किसका? नर और मादा युग्मक का। ठीक है, दोनों का संलयन हो गया, ठीक है, दोनों बराबरी में बिल्कुल। ओके, अब संलयन के बाद क्या होगा? युग्मनज बनेगा। तो भाई इन्होंने युग्मनज बना दिया, युग्मनज, लो जी युग्मनज बन गया। इन्होंने कहा हम भी युग्मनज बनाएंगे, हम कैसे पीछे रह सकते हैं। हमने कहा लो जी आप भी युग्मनज बना दो, आप पीछे क्यों हो। ठीक है, अब यहां तक तो इनमें क्या है, बराबरी चल रही थी अब तक, ठीक, इनमें बराबरी चल रही है। लेकिन यहां पर क्या होता है, सडनली एक ट्विस्ट आ जाता है कि भाई ये जो है युग्मनज ये सीधे भ्रूण बना देता है भाई, यहाँ भ्रूण बन गया है, ठीक है, युग्मनज के बाद। और ये क्या बना रहा है, इसने क्या कर दिया भाई, लार्वा अवस्था ले आके लेके आ गया ये अवस्था। यहाँ क्या आ गई, लार्वा अवस्था आ गई, यहाँ भ्रूण बन गया। यहाँ पे इन दोनों में क्या हो गया, अंतर आ गया। युग्मनज तक दोनों बराबर चल रहे थे बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद भाई यहां पर क्या होता है, हाँ यहां पर भ्रूण का मतलब भ्रूण के बाद क्या हो गया भाई, नई संतति बन गई। यहां पर क्या बन गई, नई संतति बन गई, ठीक है। और यहाँ लार्वा अवस्था के बाद क्या हुआ, यहाँ पे भ्रूण बना, ठीक है। और इस भ्रूण के बाद क्या बना, इस भ्रूण के बाद नई संतति बनी। अब नई संतति बनी। तो यहां पर एक जो है स्टेप एक्स्ट्रा हो गया, वो था लार्वा अवस्था। तो इसीलिए ऐसे जीव जिनमें युग्मनज के बाद भ्रूण बनता है वो क्या होते हैं, प्रत्यक्ष परिवर्धन होते हैं। और जहां युग्मनज के बाद लार्वा स्टेज आती है वो अप्रत्यक्ष परिवर्धन होते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया सबको? हाँ, आगे बढ़े, ठीक है, कोई कंफ्यूजन मत रखना आप लोग, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं रखना है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, हाँ ठीक है, चलो अब हम इसकी शरीर की संरचना के बारे में बात करते हैं। ये जो पोरीफेरा होता है, हमने क्या बोला है कि भाई ये दो लेयर्स का मिल, दो लेयर्स से मिलके बना होता है, दो स्तर होते हैं इसमें, ठीक है। चलो हम पहले स्तर बनाते हैं। हम्म, तो भाई ये हमारे दो स्तर हो गए, पहला तो ये आ गया, ठीक है, ये हमारा पहली लेयर हो गई, ठीक है, पहला स्तर है ये हमारा, ठीक है, ये पहला स्तर हो गया। इसके नीचे, ठीक है, ठीक है, अब दूसरा स्तर भी होता है, ठीक है। दूसरा स्तर कैसा हो गया भाई, ये ऐसे करके ये दूसरा स्तर हो गया, ठीक है, ये दूसरा स्तर हो गया। अब इसके अंदर एक और संरचना पाई जाती है, कैसी पाई जाती है, इस तरीके से। लो जी, बन गया हमारा, ठीक है। अब क्या होता है, ये जो बाहर वाली होती है, ठीक है, ये जो दो लेयर हैं, तो ये जो बाहर वाली लेयर है, ये क्या है, बाहर की लेयर, ठीक है, बाहर की, बाहर स्तर, जिसको हमने क्या नाम दिया इस स्तर को, बाह्य स्तर बोलते हैं जिसको हम, ठीक है, इसको क्या बोला हमने, बाह्य स्तर बोला हमने, बाह्य स्तर, ठीक है। और इंग्लिश में क्या नाम दिया इसको हमने, बाह्य स्तर को, इसको हमने बोला कि ये क्या है, पिनाकोडर्म, ठीक है, ये क्या हो गई, पिनाकोडर्म। ये कौन सी है, बाहर स्तर वाली, ठीक। अब अंदर ये जो नीली वाली दिख रही है आपको, ये अंदर क्या है, नीली वाली, तो इसको क्या बोलेंगे हम, अंतः स्तर बोलेंगे, ठीक है, अंतः स्तर। अब इस अंतः स्तर को क्या नाम दिया, इसको हमने ना, इसको नाम दिया काइनोडर्म, ठीक है, इसको नाम दिया काइनोडर्म, ठीक है। अब ये जो काइनोडर्म होता है, इसके अंदर बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, चलो लिख देते हैं। इसमें क्या है, बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, कोशिकाएं, ठीक है, इसके अंदर क्या है, बहुत सारी कोशिकाएं हो गई हैं, ठीक। तो ये जो कोशिकाएं इसके अंदर होती हैं, इनको क्या बोलते हैं हम इन कोशिकाओं को, काइनोसाइट, काइनोसाइट, ठीक है, इनको क्या बोला हमने, काइनोसाइट बोला, करेक्ट। इसके अंदर बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, ठीक है, इनके अंदर ये जो है, ये क्या है, अंतःस्तर यानी काइनोडर्म होती है। देखो नाम दोनों के मैच कर रहे हैं। अब इस काइनोडर्म के अंदर बहुत सारी सेल्स होती हैं, कोशिकाएं होती हैं, जिसका नाम क्या है, काइनोसाइट। ये काइनोडर्म से काइनोसाइट, ठीक है, क्लियर यहाँ तक, ठीक है। इसके अंदर बहुत सारी हो गई। ये क्या काम करती हैं, ये जो काइनोसाइट होती हैं, ठीक है, ये क्या काम करती है कि अंदर का जो होता है ना, ये स्पंज गुहा, ये क्या है, स्पंज गुहा है, ये जो पोर्शन है ये क्या है, स्पंज गुहा, ठीक है, लिख देती हूँ स्पंज गुहा, ठीक है। तो ये जो काइनोसाइट होती है ये क्या काम करती है कि ये जो स्पंज गुहा होती है इसके स्तर का काम करती हैं, ठीक है। ये क्या करती हैं, कहाँ लिखे, यहाँ लिख देती हूँ, चलो, हम्म, काइनोसाइट, काइनोडर्म लिख रही थी, कोइनोसाइट। ये क्या काम करती है कि जो स्पंज गुहा होती है ना, क्या होती है, स्पंज गुहा, इसका जो स्तर होता है यानी कि इसका जो लेयर होता है उसका निर्माण करती हैं, निर्माण करती हैं, ठीक है। ये जो स्पंज गुहा है इसके क्या कर रही है, स्तर का, लेयर का निर्माण कर रही है। कौन, ये काइनोसाइट। आगे समझ में, ठीक है। चलो अब अगर हम इसका एग्जाम्पल की बात करते हैं, हम अगर यहाँ एग्जाम्पल देखते हैं तो एग्जाम्पल क्या है इसके, तो जी पहला एग्जाम्पल हो गया साइकन, ठीक है, दूसरा क्या हो गया स्पॉन्जिला, ठीक है। और स्पॉन्जिला क्या बताया था मैंने, ओनली और ओनली ऐसा स्पंज जो कहाँ पाया जाता है, स्वच्छ जल में पाया जाता है, ये स्वच्छ जल में, ठीक है। और लास्ट में क्या आ गया, यू स्पॉन्जिया, यू स्पॉन्जिया, ठीक है। ये क्या होता है, बाथ स्पॉन्ज, ओके, ठीक है। तो ये इसके शरीर की संरचना थी। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब इस जो हमने जो कुछ अभी पढ़ा है टोटल शुरू से लेके अभी तक, मतलब आज की क्लास में, चलो उसको एक बार रिवीजन करने का टाइम आ गया है कि ये क्या है। तो ये क्या है भाई, हमें पता है कि इनको सामान्यतः क्या बोला जाता है, स्पंज बोला जाता है, हमने ये देख लिया था, ठीक है। सामान्यतः लवणीय और असमिति के होते हैं, हमें मालूम है कि लवणीय जल में पाए जाते हैं और असमिति इनमें होती है। हम्म, ये सब आद्य, आद्य बहुकोशिकीय प्राणी होते हैं जिनका शरीर संगठन कोशिकीय स्तर का होता है, ठीक है। हमने ये भी बात कर ली थी क्योंकि इनकी जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं, क्योंकि अगर वो ग्रुप में आ जाएंगी तो क्या बना लेंगी, ऊतक बना लेंगी, यानी कि टिश्यू। अब हमने क्या देखा कि वहां कोशिकाएं कैसी हैं, अलग-अलग हैं, ठीक है। अगर ये जुड़ी हुई होंगी ऐसे तो क्या बना लेंगी ये भाई, ये टिश्यू बना लेंगी, है ना। तो फिर ऊतक स्तर का संगठन आ जाएगा। तो इसी वजह से इनमें क्या है, कोशिकीय स्तर का संगठन है, ठीक है।
अब स्पंजों में जल परिवहन तथा नाल तंत्र पाया जाता है, हमने ये भी देख लिया है, ठीक, डायग्राम बना के देखा था हमने। जल सूक्ष्म रंध्र यानी कि जो छोटे रंध्र होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ऑस्टिया कहते हैं, उनके थ्रू शरीर के केंद्रीय स्पंज गुहा यानी कि स्पंजोशील में जाता है, ठीक है। और बड़े रंध्र जिनको हम ऑस्कुलम कहते हैं उसके थ्रू बाहर आ जाता है, जो ऊपर वाला बड़ा वाला होता है ना, ये वाला, यहाँ से बाहर आ जाता है, और इसमें छोटे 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 होते हैं, यहाँ से अंदर जाता है। यही बात करी थी हमने। हम्म, जल परिवहन का ये रास्ता भोजन जमा करने, श्वसन तथा अपशिष्ट पदार्थों को उत्सर्जित करने में सहायक होता है। हम्म, जो छोटे वाले हैं इनसे क्या हो रहा है, खाना और श्वसन का काम कर रहा है, और जो बड़ा वाला है इससे अपशिष्ट बाहर भेज रहा है, ठीक है। चलो अब जो कोइनोसाइट है, कोइनोसाइट या कॉलर कोशिका भी कहते हैं उसको, ठीक है, वो स्पंज गुहा तथा नाल तंत्र को स्तरित करती है। यही बात करी थी हमने कि भाई उसमें छोटी छोटी कोशिकाएं होती हैं जो क्या करती हैं कि भाई जो स्पंज गुहा होती है उसका स्तर बनाने का काम करती हैं। कोशिकाओं में पाचन होता है, ये जो कोशिकाएं होती है कोएनोसाइट, इनमें क्या होता है, पाचन का काम होता है, ठीक है, इसलिए उनमें अंतरा कोशिक कोशिक होती है वो, ठीक है। अब कंकाल शरीर को आधार प्रदान करता है, ठीक है, जो कंटिकाओं तथा तंतुओं का बना हुआ होता है, ओके। स्पंज प्राणी में नर तथा मादा पृथक नहीं होते हैं, अलग अलग नहीं होते हैं। हमने ये भी बात करी थी कि एक ही शरीर पे नर भी होगा और उसी शरीर पे मादा भी होगी, ठीक है। ये इसलिए हमने कहा था ये उभयलिंगी शरीर भी होते हैं, ठीक है, या इनको द्विलिंगी भी बोलते हैं, ठीक है, हमने बात करी थी, ओके, ठीक है। अब अंडे तथा शुक्राणु दोनों एक ही द्वारा बनाए जाते हैं, उनमें अलैंगिक जनन विखंडन द्वारा होता है। हमने बात करी थी कि अलैंगिक जनन, जनन विखंडन से होता है और लैंगिक जनन किससे, युग्मकों के द्वारा हो रहा है, हमने यही बात करी थी, है ना। निषेचन आंतरिक होता है, क्योंकि भाई जब वो उसी में मौजूद है एक ही बॉडी में, तो भाई निषेचन भी तो वही होगा। तथा परिवर्धन अप्रत्यक्ष होता है, हमने ये भी बात करी थी। अप्रत्यक्ष किस लिए होता है, क्योंकि उसमें लार्वल स्टेज आ रही थी, है ना, जिसमें वयस्क से भिन्न आकृति की लार्वा अवस्था पाई जाती है। भ्रूण नहीं बनता है, पहले लार्वा स्टेज आ जाती है फिर भ्रूण बनता है। हम्म, उदाहरण के लिए साइकन, ठीक है, स्पॉन्जिला और यूस्पॉन्जिया। तो अगर हम बात संघ सीलेंट्रेटा या नाइडेरिया की करते हैं तो यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे भाई कि इस सीलेंट्रेटा के क्या लक्षण क्या होते हैं। लक्षण, ठीक है, इसके लक्षणों की हम बात करेंगे, ओके। और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि भाई सीलेंट्रेटा को नाइडेरिया क्यों कहा जाता है, ऐसा क्या कारण है, ऐसा क्या रीजन है जिसकी वजह से इसको नाइडेरिया बोला जाता है, ठीक है। चलो फिर अपने लक्षणों की शुरुआत करते हैं हम कि भाई अगर हम यहाँ पे बात करें कि ये अलग कैटेगरी में क्यों आते हैं। सबसे पहली बात कि अगर हम इनकी बात करते हैं, ठीक है, इसकी बात करते हैं तो ये अलग कैटेगरी में क्यों है, अलग कैटेगरी में क्यों है? ओके, हम्म, अलग कैटेगरी में क्यों आते हैं ये? ठीक है, अब ये अलग कैटेगरी में चलो इसको रख भी दिया तो फिर क्या है कि भाई ये वो वजह है, वजह जिस वजह से इनको अलग संघ में रखा गया, उस वजह को हम पढ़ेंगे, ठीक है। और साथ साथ क्या देखेंगे, नाइडेरिया क्यों कहते हैं इसको, नाइडेरिया क्यों कहते हैं। तो ये सारी चीजें क्या पढ़ेंगे हम अभी यहाँ पर पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलो अगर लक्षणों की बात करते हैं हम, हम्म, अगर हम पहले लक्षण की बात करते हैं, अरे लक्षण, ठीक है। तो पहला लक्षण क्या है भाई यहाँ पर, अगर हम इसकी आवाज की बात करते हैं लक्षणों में, पहला लक्षण इसका आवास, यानी कि इसका रहने वाली जगह, ठीक है। अगर हम इसके रहने वाली जगह की बात करते हैं तो भाई ये सारे के सारे कहाँ पाए जाते हैं, समुद्री जल में पाए जाते हैं। सारे के सारे, सारे के सारे कहाँ पाए जा रहे हैं, समुद्री जल में। लेकिन समुद्री जल कैसा होता है ये भी बता दो फटाफट से, जल्दी बताओ, समुद्री जल कैसा होता है? नमक पाया जाता है ना समुद्री जल में, तो यानी कि क्या हुए, लवणीय, ठीक है। लेकिन जैसे हमने पोरीफेरा में बात करी थी कि वहां पर एक एक्सेप्शन था, ठीक है, तो यहाँ पे भी एक एक्सेप्शन है, यहाँ पर भी एक एक्सेप्शन है। चलो वो देखते हैं कौन है। तो यहाँ पे एक्सेप्शन है हमारा हाइड्रा, ठीक है। एक्सेप्शन क्या है, हाइड्रा, ठीक है, जो कहाँ पाया जाता है, स्वच्छ जल में, ठीक है। पोरीफेरा में भी हमने बात करी थी, पोरीफेरा में कौन था हमारे पास, स्पॉन्जिला था, जो स्वच्छ जल में पाया जा रहा था, ठीक है। और यहाँ पे कौन है भाई, यहाँ पर हमारे पास हाइड्रा है जो स्वच्छ जल में पाया जा रहा है। तो माइट बी पॉसिबल कि एक नंबर में क्वेश्चन फंस सकता है कि भाई ठीक है वहां पोरीफेरा में कौन था और यहाँ पर सीलेंट्रेटा में कौन है, ठीक है, ओके चलो ठीक है। अब अगर हम बात करें तो भाई ये क्या होता है, मुक्त तैरने वाले प्राणी होते हैं, ठीक है, मुक्त तैरने वाले प्राणी होते हैं ये, होते हैं। ये फ्रीली कहीं भी क्या कर सकते हैं, तैर सकते हैं, ठीक है। चलो अब अगर हम इनके संगठन की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इनके संगठन को देखते हैं तो यहाँ पर ऊतक स्तर का संगठन पाया जाता है, ठीक है। संगठन इसका क्या है, ऊतक स्तर का संगठन। अगर यहाँ पर ऊतक स्तर का संगठन है तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो कोशिकाएं हैं वो क्या है, समूह में मौजूद हैं, ठीक है। तो कोशिका क्या है यहाँ पर, समूह में, समूह में मौजूद है, ठीक है। चलो ठीक है, अब अगर इसके हम भ्रूण के बारे में बात करते हैं, ठीक है, अब अगर इसके भ्रूण के बारे में हम बात करते हैं तो भ्रूण के क्या है यहाँ पर, ये भ्रूण जो है दो परत यानी कि दो लेयरों से बना हुआ होता है, हम्म, दो परतों से मिलके, ठीक है, या दो लेयर्स, ठीक है। चलो ठीक है, इसी वजह से इसको क्या बोलते हैं, वो भी दो परतों से मिलके बने थे इसलिए उनको क्या बोला था, द्विकोरिक बोले था। ये भी दो परतों से मिलके बने हुए हैं, इसका मतलब ये क्या है, द्विकोरिक है, द्विकोरिक, ठीक है, द्विकोरिक है। ओके, यहाँ पर कौन कौन सी दो लेयर्स है, द्विकोरिक है तो भाई एक तो एक्टोडर्म और दूसरी क्या हो गई, एंडोडर्म, ठीक है, करेक्ट बिल्कुल। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, हाँ आगे देखते हैं भाई, इसमें समिति की बात करते हैं हम, ठीक है। समिति क्या है यहाँ पर, अरीय समिति, अरीय समिति पाई जाती है, ठीक है। ओके चलो जी, अब ये सब तो चीजें ठीक है, हम्म, चलो ये सब कहाँ हो गया, कहाँ रहता है, कैसा होता है, ओ कौन सा संगठन है, ठीक है, एक्सेप्शंस क्या है, समिति क्या है, ठीक है, ये सब हमने जान लिया। हम्म, अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि भाई यहाँ पर खाना पीना सब कैसे होता है। खाना पीना कैसे होता है, इसका मतलब इसकी पाचन की क्रिया देखते हैं, मतलब इसे पाचन का जो सिस्टम है वो कैसा है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पाचन की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पर पाचन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर दो तरीके का पाचन पाया जाता है। ओके, अंतःकोशिकीय, अंतःकोशिकीय, ठीक है, और दूसरा क्या है, हाँ, अंतरा, अंतरा कोशिकीय, ठीक है, ये क्या हो गया, इसके पाचन के प्रकार हो गए। अब ये अंतरा और अंतः में क्या अंतर है, इन दोनों में कुछ तो अंतर होगा, है ना? इन दोनों में क्या अंतर है बताइए। तो भाई ये जो अंतःकोशिकीय है इसका मतलब खाना जो है वो कहाँ गया, शरीर के अंदर गया, तब जाके डाइजेस्ट हो गया, ठीक है। और अंतरा में क्या करेंगे ये लोग कि भाई अपने मुंह से कोई एंजाइम या सलाइवा निकाल के उस जो बाहर भी खाना पीना होगा उस पर डाल देंगे, जब वो वहां पे सड़ जाएगा या जो भी कुछ होना होगा तब उसको अंदर ले, ठीक है, ऐसा होता है। ओके चलो अब पाचन के बाद हम क्या बात करते हैं भाई, अब इसकी चलो गुहा भी देख लेते हैं, ठीक है। ओफ जगह खत्म, चलो एक स्लाइड बढ़ा लेते हैं फिर। चलो अब इसकी क्या करते हैं हम, गुहा देख लेते हैं। हम्म ठीक है, चलो गुहा की बात करते हैं तो आएगा हमारा सेवेंथ पॉइंट, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर गुहा की बात कर रहे हैं तो यहाँ क्या पाया जा रहा है भाई, सीलेंट्रॉन गुहा, ठीक है। क्या पाया जा रहा है, सीलेंट्रॉन गुहा, ठीक है, ये पाया जाता है। मतलब ये जो गुहा है इसका नाम है ये सीलेंट्रॉन गुहा, ठीक है, ये पाया नहीं जाता, ये जो गुहा है इसको बोलते हैं सीलेंट्रॉन गुहा, ठीक है। कंफ्यूजन बिल्कुल मत रखना है। हाँ, उससे पहले आप सभी को चीजें क्लियर हो रही है ना, तो प्लीज कमेंट में यस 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 तो लिखते जाइए कि हाँ समझ में आ रहा है, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। फिर हम इसके बाद देखते हैं भाई, इस यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग सी चीज पाई जाती है जिसको हम दंश कोशिका बोलते हैं, ठीक है, दंश कोशिका, ठीक है, या फिर नाइडोब्लास्ट, ठीक है, नाइडोब्लास्ट, ठीक है, दंत कोशिका या नाइडोब्लास्ट बोलते हैं इसको, ठीक है। ओके, यहाँ क्या होता है, ये बॉडी से बाहर होता है, ठीक है, ये क्या होता है, बॉडी से यानी कि शरीर से बाहर होता है, ठीक है। और किस में मदद करता है, ये भोजन में हेल्प करता है, खाने में हेल्प करता है, ठीक है, भोजन में। हम्म, कहाँ हेल्प कर रहा है ये? भोजन में हेल्प कर रहा है, भोजन में हेल्प। इसके साथ साथ क्या करता है ये? रक्षा का काम भी करता है, ठीक है, कि अगर इसके आसपास कोई सा कीड़ा मकोड़े आ रहे हैं, कोई जानवर आ रहा है, तो उससे रक्षा का काम करता है, ठीक है। पहला ये हो गया, दूसरा भाई रक्षा भी कर रहा है ये, ठीक है। और तीसरा क्या, गति में भी मदद करता है, यानी कि उसके चलने फिरने में हेल्प करता है। तो जल्दी से एक डायग्राम देख लेते हैं इसका भाई, इसका डायग्राम कैसा होता है, इस तरीके से होता है, ये इस तरीके से, ठीक है। ये क्या है हमारी जेली फिश गुहा, ये जो हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, जेलीफिश गुहा, ठीक है। अब ये जो शरीर से बाहर निकल रही हैं, ये जो शरीर से बाहर निकल रही है ना, ये देख रहे हो आप, ये जो निकल रही है ये क्या है, ये है दंश कोशिका। क्या है ये? दंश कोशिका। और ये वही है भाई जो इसके शरीर से बाहर है, भोजन में मदद कर रही है, रक्षा भी कर रही है और गति भी कर रही है, ठीक है। क्लियर बिल्कुल यहाँ तक, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब यहाँ पर चलो यहाँ तक सभी को सभी सारी सारी चीजें क्लियर, ठीक है, कोई डाउट तो नहीं है? और डाउट हो तो क्या करना है अपने को, हमेशा की तरह Doubtnut करना है, क्योंकि हम आपको यहीं पे तो मिलेंगे, है ना, और कहाँ जाएँगे, ठीक है। ओके, चैटिंग छोड़ के थोड़ा सा पढ़ाई पे ध्यान लगा लो। आप यहाँ पढ़ने आते हो, जो बच्चे बोलते हैं कि मैम हम तो यहाँ पढ़ने नहीं आते, खाली चैटिंग करने आते हैं, तो भाई आप अपने साथ साथ दूसरों का समय भी बर्बाद कर रहे हो। कहाँ आप बोलते हो कि आप NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो ऐसे चैटिंग करके बातें करके थोड़ी करोगे। आपको काम है, ठीक है, आपको कोई चीज समझ में नहीं आ रही है तो आप बातें करो ना, वरना तो यहाँ पे ध्यान दो ना। हम्म, ठीक है, क्योंकि आज समय को आप बर्बाद कर रहे हो, कल ऐसा समय आएगा कि समय हमको बर्बाद कर देगा। समय की बहुत वैल्यू होती है, क्योंकि जो बीता हुआ समय होता है ना वो कभी वापस नहीं आता है। इन चीजों को ध्यान रखना, हमारे माँ बाप भी हमको यही समझाते हैं, टीचर्स भी यही समझाते हैं कि भाई टाइम की वैल्यू करना सीखो। एक बार जो समय निकल गया वो निकल जाता है, फिर हम पछताते हैं कि यार काश उस टाइम हमने ऐसा कर लिया होता, काश वो टाइम हमने ऐसा कर लिया तो आज ये दिन नहीं होता। एग्जाम से पहले हम ऐसे कहते हैं ना हमेशा कि यार काश हमारे को एक दिन और मिल जाता, काश हमने यार टाइम वेस्ट वेस्ट ना किया होता, हमने फोन पे बात नहीं करी होती, टेक्स्ट नहीं करा होता, घूमा नहीं होता, फिरा नहीं होता, तो आज हम पढ़ लेते। हम्म, तो क्या हुआ, आपने पहले समय को बर्बाद किया, फिर जब आपके नंबर कम आ गए तो समय ने आपको बर्बाद कर दिया। देखो दुनिया है कांस्टेंट चलती है, जो हम देते हैं रिटर्न में वो हमें जरूर मिलता है। इस चीज को हमेशा याद रख के चलना, ठीक है। बाकी आप सब लोग वैसे ही बहुत समझदार हो, हाँ, तो इतनी जरूरत नहीं है अभी समझाने की, मुझे लगता है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं।
ओके, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भाई कि जो हम जानते हैं कि यहाँ पे जो प्राणी होते हैं, ठीक है, यहाँ पर जो प्राणी हैं कहाँ पर, इस संघ में, वो क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो प्राणी है वो क्या है, दो प्रकार के हैं, ठीक है। और वो किस बेसिस पे होते हैं दो प्रकार के, किस बेसिस पे होते हैं वो दो प्रकार के? अगर हम कह रहे हैं कि भाई प्राणियाँ दो प्रकार के हैं तो बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना आप लोग, क्योंकि मैंने ऊपर लिखा हुआ है देखो शरीर का आकार उनके बॉडी के हिसाब से, जैसी उनकी बॉडी है वैसे ही जो है क्या है उनके प्रकार हैं, ठीक है। तो यहाँ दो प्रकार के शरीर पाए जाते हैं, इसी वजह से दो प्रकार के क्या है यहाँ पर प्राणी हैं। चलो देख लेते हैं जी कौन से हैं वो दो प्रकार, ठीक है। तो भाई पहला आ गया छत्राकार, छत्राकार आ गया पहला, ठीक है, पहला हुआ, ठीक। दूसरा कौन सा हुआ भाई हमारा, दूसरा है बेलनाकार, ये हो गया, ठीक है। अब अगर हम छत्राकार की बात करते हैं तो ये कैसा होता है भाई, छाते के जैसा होता है, ठीक है। छाता कैसा होता है, ऐसा, तो ये ऐसा होता है, ठीक है। लेकिन अगर बेलनाकार की बात करते हैं तो कैसा होता है ये, पॉलिप, ठीक है, पॉलिप शेप में। ये क्या है, मेड्यूसा, ठीक है, ये है मेड्यूसा, ये है पॉलिप। बेलनाकार मतलब इस तरीके से, है ना, ठीक है। चलो, लेकिन अब अगर इसका एग्जाम्पल को हम लेते हैं तो इसमें कौन सा एग्जाम्पल आता है भाई, यहाँ तो एग्जाम्पल क्या आएगा आपका, जेलीफिश। क्या है यहाँ पर, जेलीफिश, ठीक है। यहाँ पर क्या एग्जाम्पल है, हाइड्रा, करेक्ट। तो ये दो प्रकार से हो गए भाई, एक तो ये इस तरीके से मेड्यूसा शेप में हो गए, ठीक है, यानी कि छाते की तरह, और ये क्या हो गए बेलनाकार, यानी कि ये पॉलिप, करेक्ट, बिल्कुल। तो ये दो प्रकार के प्राणी यहाँ पर हमको मिल गए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, संतति का निर्माण की अगर बात करते हैं, जनन की बात करते हैं, तो जनन क्या होता है कि भाई अपने जैसी ही संतान को बार बार पैदा करते रहना, ठीक है, ये जनन होता है। हम ये भी जानते हैं कि जनन दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं फटाफट कमेंट में बताओ, जल्दी से बताओ कौन कौन से प्रकार के होते हैं। दो प्रकार के होते हैं, अलैंगिक यानी कि एसेक्सुअल और लैंगिक यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, तो दो प्रकार से होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम जनन की बात करते हैं तो यहाँ पर भी जनन दो प्रकार से है।
यहाँ पर भी जनन क्या है? दो प्रकार से, अलैंगिक जनन, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम? एसेक्सुअल बोलते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब दूसरा कौन सा हुआ? लैंगिक जनन, ठीक है, लैंगिक जनन, जिसको हम क्या बोलते हैं? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ओके जी, ठीक है। तो अलैंगिक जनन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होता है कि एक ही जनक काफी होता है, ठीक है, अपने जैसी संतान को पूरा करने के लिए, ठीक है, बनाने के लिए। तो यहाँ पे ए का मतलब क्या है? एक, हम्म, अ, एक, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से आ जाते हैं भाई हमारे पास? यहाँ पे हमारे पास आ जाते हैं भाई, सबसे पहला तो विखंडन आता है, ठीक है। तो विखंडन में क्या होता है कि कोई एक जनक है, वो क्या कर रहा है, किसी अनफॉर्चुनेटली वो कट गया है, ठीक है, वो क्या कर रहा है, कट गया है। जो जनक है वो क्या है, कट गया है, कट कर वो अलग-अलग टुकड़ों में बट गया है, ठीक है। हर एक टुकड़ा क्या होगा, हर एक टुकड़ा नया बना लेगा शरीर, नया शरीर, ठीक है, हर एक टुकड़ा क्या करेगा, नया शरीर बना लेगा, ठीक। तो विखंडन में हमारा ये हो गया। चलो ठीक है, आगे आता है मुकुलन, ठीक है, मुकुलन यानी कि बडिंग, ठीक है, मुकुलन यानी कि बडिंग हो गया। अब बडिंग में क्या होता है भाई, यहाँ मुकुलन में यहाँ पर एक बड होती है ना, एग्जाम्पल क्या है, जैसे हाइड्रा कि, आ, चलो ठीक है, इसमें समझा देती हूँ कि अगर हम विखंडन की बात करते हैं, ठीक है, तो विखंडन में क्या है कि कोई ये है, कोई सा ये क्या है, एक जीव है, ये क्या है, जीव है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, अनफॉर्चुनेटली ये कट गया, तो इसका जो हर एक पार्ट होगा ना, वो एक नए शरीर में डेवलप हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हुआ हमारा विखंडन, यानी कि टूटना। मुकुलन में क्या है हमारा इसका, हमारा हाइड्रा। हाइड्रा क्या होता है, कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पर छोटी सी बड मौजूद होती है, ये बड क्या करेगी, ये अलग हो जाती है, और जब अलग हो जाएगी तो अपना एक अलग प्लांट बना लेगी, ठीक है, अलग शरीर बना लेगी, ठीक है। ये क्या इसकी जनक शरीर है और ये यहाँ पे नया शरीर बना लेगी, ठीक है। ये होता है हमारा मुकुलन में। उसके बाद क्या आता है हमारे पास, उसके बाद हमारे पास आता है पुनरुद्भवन। पुनरुद्भवन जिसको क्या बोलते हैं हम, रीजनरेशन, ठीक है, रीजनरेशन, ठीक है। अब रीजनरेशन में क्या होता है कि भाई कोई भी जनक है, ठीक है, जनक है कोई, उसके शरीर का टुकड़ा जो होता है वो क्या करता है, नया बना लेता है जीव, ठीक है। अनफॉर्चुनेटली वो भी अगर कहीं से कट गया तो वो एक नया जीव बन जाएगा, हर एक टुकड़ा। रीजनरेशन, री मतलब दोबारा, जनरेशन मतलब बन, मतलब रीजनरेशन की कोई जनरेशन है वो रिपीट हो रही है, ठीक है। ओके चलो, अब अगर हम लैंगिक जनन की बात करते हैं तो लैंगिक जनन में हमको मालूम है, आ, हाँ, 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 तो लैंगिक जनन में हमको मालूम है कि भाई हमको दो लोगों की जरूरत है, नर की और मादा की, ठीक है। तो यहाँ पे हमें किसकी जरूरत है, नर और मादा की जरूरत है, ठीक है। लो जी, नर और मादा आ गए। अब मुझे बताओ नर से क्या मिलेगा और मादा से क्या मिलेगा हमको? हम्म, तो भाई नर से नर युग्मक मिला हमको और मादा से मादा युग्मक, ठीक है, दोनों मिल गए हमको। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब इन दोनों का संलयन होगा, संलयन क्या बनेगा भाई, संतति बन जाएगी। क्या बन गया, संतति बन गई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, देखो दोनों प्रकार के जनन पाए जा रहे हैं, अलैंगिक भी पाया जा रहा है और लैंगिक भी पाया जा रहा है, ठीक है। तो इसी वजह से क्या है भाई, यहाँ पर जनन इसका दोनों प्रकार का होता है, संतति का निर्माण यहाँ पे दोनों प्रकार से हो रहा है, अलैंगिक से भी हो रहा है और लैंगिक से भी हो रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जितना कुछ भी हमने अभी पीछे डिस्कस किया है ना सारे पेजों पे, ये वो थ्योरी में है। तो जल्दी से देख लेते हैं भाई थ्योरी हमसे क्या बोलना चाह रही है। तो ये थ्योरी कह रही है भाई कि ये जलीय अधिकांशतः समुद्री अथवा मुक्त तैरने वाले सममिति प्राणी होते हैं, ठीक है। लेकिन हाइड्रा साफ पानी में मिलता है, जो हमने बात कर ली थी कि हाइड्रा क्या है, यहाँ पे एक्सेप्शन है, ठीक। इनका नाम नाइडेरिया इसीलिए रखा गया है क्योंकि इनमें दंश कोशिका, ठीक है, जिनको हम क्या बोलते हैं, नाइडोब्लास्ट बोलते हैं, ठीक है, जो हमने डायग्राम बना के बोला था कि भाई इस तरीके से ये है, तो ये जो दंत कोशिकाएं थी, ये जो थी ये, ठीक है ना, शरीर के कुछ भागों पर और स्पर्शक पर पाई जाती है, जो शरीर को चिपकने में, आत्मरक्षा करने में और शिकार करने में मदद करती है, ठीक है। इनमें शारीरिक संगठन जो है ऊतक स्तर का होता है, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ठीक है, और द्विकोशिकीय होते हैं ये, ठीक है। इनके शरीर के अंदर जिसमें भोजन पचता है उसे सिलेंट्रॉन या जठर गुहा कहते हैं। हमने बात करी थी ना गुहा के बारे में, किस तरीके की क्या बोलते हैं उसको, तो कौन सी है वो, सिलेंट्रॉन या जठर गुहा। इसी सिलेंट्रॉन शब्द से इस संघ का नाम सिलेंट्रेटा रखा गया है, ठीक है। यही वो मेन रीजन है, इसी की वजह से इस संघ का नाम सिलेंट्रेटा रखा गया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। पाचन की जब हम बात करते हैं तो यहाँ अंतःकोशिकीय प्रकार होता है, यानी कि कोशिका के अंदर, ठीक है, यहाँ पर भोजन हो रहा है। इनका शरीर दो प्रकार की संरचना दर्शाता है, एक पॉलिप या बेलनाकार जिसको बोलते हैं, हमने बात करी थी, और दूसरा मेड्यूसा या छतरी के आकार का होता है, ठीक है। इसको मैं अभी समझाती हूँ आपको अच्छे तरीके से डायग्राम के साथ। लेकिन इस संघ में एक ऐसा जीव भी है जिसमें दोनों प्रकार की संरचना पाई जाती है, जिसका नाम है ओबेलिया। ओबेलिया नाम का एक जीव है जिसमें दोनों प्रकार की संरचना पाई जाती है। यह जंतु जब अलैंगिक जनन करता है तो छतरी के आकार का जंतु बनाता है, ठीक है, और यह छतरी आकार का जंतु जब लैंगिक जनन करता है तो बेलनाकार का जंतु बनता है, यानी कि एक दूसरे को ये रिपीट कर रहे हैं, इसी वजह से इसमें जंतु में पीढ़ी एकांतर होता है, ठीक है। जैसे कि फाइसेलिया हो गया, हाइड्रा हो गया, ओबेलिया हो गया और ऑरेलिया हो गया, ठीक है। चलो अब यहाँ पर क्या है, देखो कुछ एग्जाम्पल्स हैं इसके, ठीक है। लेकिन एग्जाम्पल से पहले चलो मैं आपको समझा देती हूँ कि एक एग्जाम्पल के बारे में यहाँ पे समझा देती हूँ, ठीक है। ओबेलिया, ओबेलिया के बारे में हमने बात करी अभी कि यहाँ पीढ़ी रूपांतर हो रहा है, यही बात करी हमने। तो चलो इसको एग्जाम्पल को देख लेते हैं हम, ठीक है। तो ओबेलिया है तो ये एक ऐसा जीव है, ठीक है, ये ऐसा जीव है जिसके जीवन चक्र में, ये एक ऐसा जीव है जिसके जीवन चक्र में, जीवन चक्र में पॉलिप और मेड्यूसा दोनों पाई जाती हैं, ठीक है। क्या हो रहा है, पॉलिप और मेड्यूसा दोनों पाई जा रही हैं।
पॉलिप और मेड्यूसा दोनों पाई जाती हैं ये, ठीक है। अब ये दोनों पाई जा रही है, इसका मतलब है हमने क्या बात करी यहाँ पर, क्या है, पीढ़ी एकांतर, एकांतरण क्या है इसका मतलब, यहाँ पर पीढ़ी एकांतरण पाया जा रहा है, क्योंकि जब ये आगे संरचना अपनी बढ़ाता है तो ये बन जाता है, ये अपनी संरचना बढ़ाता है तो ये बन जाता है, ठीक है। चलो एक एग्जाम इसकी डायग्राम से आपको समझाती हूँ। चलो, पॉलिप क्या है हमारा, कुछ इस तरीके से, ये क्या है, ये पॉलिप है, ये क्या है, अलैंगिक, ठीक है, ये क्या है, अलैंगिक होता है, ठीक है। और ये पॉलिप क्या होता है, ये छोटा होता है, ठीक है, ये छोटा होता है, ओके, ठीक है। चलो, ये छोटा होता है, ठीक है। अब क्या होता है, अब क्या होता है भाई, ये जब यहाँ पर जनन करेगा तो ये क्या होगा भाई, इस तरीके से मेड्यूसा बना देगा, मेड्यूसा में चेंज हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ क्या हो गया, लैंगिक जनन होगा यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पर जब भी मेड्यूसा में चेंज हो गया तो यहाँ पर क्या होगा, लैंगिक जनन हो जाएगा, लैंगिक जनन होगा। लैंगिक जनन का मतलब कि भाई इसमें क्या है, मादा शरीर भी है और नर शरीर भी है, कि ये यहाँ पे नर और मादा शरीर हो गया, कहीं पे भी हो सकता है, ठीक है। ये हो गया नर और यहाँ हो गया मादा, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या है कि नर और मादा दोनों है, ठीक है, नर और मादा दोनों संरचना यहाँ मौजूद है, तो इसका मतलब क्या होगा भाई, यहाँ संतान बनेगी। क्या बन गई यहाँ पे, संतान बन गई, इसका मतलब यहाँ पे। अब जब यहाँ पर संतान बन गई है तो वो संतान कैसी बनेगी भाई, इस तरीके से, यानी कि पॉलिप, ठीक है, पॉलिप बन गई। तो इसका मतलब ये है कि भाई पॉलिप क्या है, ये अलैंगिक जनन था यहाँ पर, ठीक है, ठीक है ना, ये छोटा होता है, ठीक है। इस पॉलिप जनन में क्या हुआ, जब यहाँ अलैंगिक जनन हुआ तो अलैंगिक जनन होने के बाद ये मेड्यूसा में कन्वर्ट हो गया, मेड्यूसा में कन्वर्ट हो गया तो भाई नर और मादा दोनों यहाँ मिले हमको, दोनों संरचनाएं मिल गई मेड्यूसा में। अब मेड्यूसा में जब दोनों संरचनाएं तो इसका मतलब यहाँ अलैंगिक जनन होगा, ठीक। अब यहाँ पर सॉरी लैंगिक जनन होगा, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब जब यहाँ लैंगिक जनन होगा तो इसका मतलब यहाँ संतान बनेगी भाई, लो जी संतान बन गई यहाँ पर, ठीक है।
अलग कलर से लिख देते हैं लो, ताकि दिखे आपको। संतान बन गई, ठीक है। अब ये संतान क्या कर रही है भाई, आगे चल के पॉलिप में बदल जा रही है, ठीक है। ये बन गई, आगे चल के से मतलब जो संतान बनी है वो ये क्या है, पॉलिप है, ये मतलब है, ठीक है। तो ओबेलिया का एग्जाम्पल ये हो गया है, क्लियर बिल्कुल, कि भाई पहले पॉलिप था, पॉलिप से मेड्यूसा बना, मेड्यूसा से फिर पॉलिप बन गया। तो यहाँ क्या हो रहा है, पीढ़ी एकांतरण हो रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो यहाँ देखो, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। ये एग्जाम्पल्स इसलिए रखे हैं ताकि आपको समझ में आए। तो देखो ये क्या है, एडेंसिया, जिसको हम क्या बोलते हैं, समुद्री एनिमोन बोलते हैं। ये देखो, है ना कितना खूबसूरत, इस तरीके से देखो ये खा गया उसको, देख रहे हो आप ये स्टार फिशेस के अंदर एनिमोन, यानी कि मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं हम इसको कि क्या है, समुद्री ये आ, क्या बोलेंगे इसको, जो खूंखार होते हैं, खतरनाक होते हैं, तो कुछ उस तरीके से कि इनसे सब डरते हैं, ठीक है। फिर दूसरा क्या हमारा फाइसेलिया, यानी पुर्तगाली युद्ध मानव, ये बहुत खूबसूरत होते हैं, देखो आप इनको, लग रहे हैं ना कितने खूबसूरत हैं, पर भाई ये भी बहुत खतरनाक होते हैं, ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। चलो सेकंड एग्जाम्पल ये था। फिर हमारे पास आता है भाई मैंडरिना, यानी कि ब्रेन कोरल। ये देखो ये ब्रेन की तरह होता है हमारे, इसलिए इसका नाम ब्रेन कोरल रखा गया है। दिख रहा है आपको, ये हमारे ब्रेन की तरह दिखता है हल्का हल्का, इसलिए इसका नाम क्या है, ब्रेन कोरल है, ठीक। फिर अगला हमारे पास क्या आता है, गोर्गोनिया, यानी समुद्री व्यंजन, खाने की चीज, कितना खूबसूरत है, है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़े। फिर उसके बाद आता है पेनेट्यूला, यानी कि समुद्री पिच। पिच मतलब वो पिचास टाइप का नहीं बोलते हम हिंदी में, कुछ ऐसा, ठीक है ना। और बात करते हैं हम बात करते हैं हम संघ टीनोफोर, यानी कि फाइलम टीनोफोरा, ठीक। चलो अब अगर यहाँ पर बात करते हैं इनके बारे में हम, तो भाई सबसे पहले हम इसके आवास के बारे में बात करेंगे। इसका आवास देखते हैं हम।
आवास कहाँ है इसका? समुद्री जल, ठीक है, समुद्री जल, ठीक है, ये इसका आवास हो गया। ओके, चलो ठीक है। अब इनका जो नाम होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है, जिसके अलग-अलग रीजंस हैं, ठीक है, अलग-अलग रीजंस की वजह से इनके अलग-अलग नाम भी पड़ गए। तो चलो देख लेते हैं कि भाई ये क्या होते हैं, अखरोट की शेप के जो होते हैं, ठीक है। अगर हम बोलें कि अखरोट की शेप होती है, ठीक है, जिस टीनोफोर की, जिस टीनोफोर की अखरोट की शेप होती है उसको बोलते हैं हम सी अखरोट, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे सी वॉलनट, ठीक है। तो इस टीनोफोर को हम सी वॉलनट के नाम से भी जानते हैं, ठीक। उसके बाद कॉम्ब, कॉम्ब जेली, ठीक है, कॉम्ब जेली भी कहते हैं इसे, क्योंकि चलो एक स्ट्रक्चर बनाते हैं एक टीनोफोर का, ठीक है। ये आपका क्या है, टीनोफोर का एक स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पर क्या है, इस तरीके से ये पट्टियाँ मौजूद होती हैं, ठीक है, इस तरीके से ये पट्टियाँ मौजूद होती हैं। ओके, अब इन पट्टियों को क्या कहते हैं हम, ये पट्टियाँ कहलाती हैं बाह्य कंकाली पट्टियाँ, ठीक है, क्या कहलाई ये, बाह्य कंकाली पट्टियाँ कहलाई ये, ठीक है। संख्या में कितनी होती हैं, आठ होती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, एक और तरीके की संरचना पाई जाती है, ठीक है, कैसी, कांटों जैसी, कहाँ पर, यहाँ पर ऐसे करके, ये देखो दिख रही है आपको। हम, हम जो अपने घर में कंघा यूज करते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, कॉम बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, कॉम लाइक स्ट्रक्चर हो गए। जो हम घर में कंघा यूज करते हैं कैसा होता है भाई, कुछ इस तरीके से होता है ना, है ना? तो ये भी ऐसे ही दिख रहा है। कोई कोई कॉम कैसा होता है कि भाई इस तरीके से हो गया, कोई कोई ऐसा हो गया, है ना? तो ये क्या है? कॉम लाइक स्ट्रक्चर है, यानी कंघे की जो संरचना होती है ना, वैसे यहाँ पे कांटे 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 हैं, ठीक है? ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, और यहाँ पर ये जो संरचनाएं हैं कंघी जैसी, ठीक है, ये क्या लगती हैं? कंघी जैसी लगती हैं, कंघी जैसी संरचना, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो गया दूसरा? कॉम जेली नाम हो गया, ठीक है। चलो ठीक है, पहला क्या था हमारा? सी अखरोट, यानी कि सी वॉलनट। दूसरा क्या हुआ? कॉम जेली, है ना। और क्या हुआ भाई? चलो ठीक है, अब अगर हम इसकी शरीर की संरचना की बात करते हैं, शरीर की संरचना, तो यहाँ पर किस तरह का संगठन मौजूद है, किस तरीके का ऑर्गेनाइजेशन मौजूद है? अगर हम संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, किस तरीके का है? ऊतक स्तर का है, ठीक है, ऊतक स्तर का, ओके। क्योंकि कोशिकाएं क्या है यहाँ समूह में मौजूद है, और जब कोशिकाएं समूह में होती हैं तो वो ऊतक बनाती हैं, करेक्ट। चलो ठीक है, अब इसके बाद अगर हम यहाँ पे सममिति की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर अगर हम सममिति की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ सममिति की बात करते हैं तो यहाँ पर किसी भी जीव को अगर अक्ष से काटा जाता है, हम उसे अगर अक्ष से काटते हैं, ठीक है, अक्ष से काटने पर, ठीक है, अक्ष मतलब किसी भी तरीके से, किसी भी अक्ष से काट लो तो ठीक है, मतलब किसी भी, किसी भी अक्ष से, ठीक है, तो क्या होगा? बराबर भागों में दिखेगा। ये क्या होता है? बराबर भागों में दिखेगा, ठीक है। और ऐसे जीवों को क्या बोला जाता है कि इनमें कौन सी सममिति है? क्या बोलते हैं? जल्दी जल्दी कमेंट में बताइए, ऐसे जीवों को क्या बोलोगे आप? हाँ, अरीय सममिति, ठीक है, क्या बोलोगे? अरीय सममिति, ओके, ठीक है, यहां तक। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जो जीव होते हैं ना, तो वो जो जीव होते हैं, यहाँ पर जो जीव है, यहाँ पर जो जीव है उनमें जो भ्रूण विकसित होता है, ठीक है, इनमें जो भ्रूण विकसित होता है, वो कैसा होता है? कैसा होता है वो? दो भ्रूणीय, ठीक है? वो क्या होता है? दो भ्रूणीय स्तर, दो भ्रूणीय स्तर होता है उसमें, ठीक है? यानी कि वो क्या कहलाया? द्विकोरिक, ठीक है? द्विकोरिक कहलाया वो, ठीक है? द्वि द्विकोरिक कहलाया, ठीक है? ठीक है, इसका मतलब वहां क्या मौजूद है? एक्टोडर्म और दूसरा एंडोडर्म, ठीक है? ओके, क्लियर यहां तक? चलो, यहां तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है ना? बड़े आगे, ठीक है। एक बार फिर से देखना चाहो तो देख लो कि भाई इनका आवास समुद्री जल होता है, इनके अलग अलग नाम होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम अलग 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 नामों से भी इनको जाना जाता है, जैसे कि सी वॉलनट हो गया, जो क्या होता है, अखरोट की शेप का होता है, इसलिए इसको सी वॉलनट बोलते हैं या सी अखरोट बोलते हैं। फिर कॉम जेली भी कहते हैं, क्यों कहते हैं भाई? क्योंकि क्या होता है कि भाई ये जो होता है कॉम जैसे स्ट्रक्चर्स यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है। फिर क्या होता है भाई, इन्हें किसी भी अक्ष से काटो आप, ये क्या है, बराबर दिखाई देंगे, ठीक। अब इनमें जो भ्रूण विकसित होता है वो ध्रुव, वो दो भ्रूणीय स्तर का होता है, ठीक है, जिसका मतलब द्विकोरिक हो गया, इसका मतलब उसमें एक्टोडर्म और एंडोडर्म दोनों, एंडोडर्म दोनों मौजूद हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके, चलो आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि यहाँ पर एक विशेष गुण आता है, ठीक है। यहाँ पर विशेष गुण आता है, ठीक है। अब वो विशेष गुण क्या है, क्या है वो विशेष गुण? तो भाई विशेष गुण ये है कि ये जो जीव होते हैं वो जीव संदीप्ति दिखाते हैं, ठीक है। ये जीव क्या करते हैं? जीव संदीप्ति, हम्म। मतलब कि क्या हुआ संदीप्ति का मतलब कि वो प्रकाश को क्या कर रहे हैं, उत्सर्जित कर रहे हैं, संदीप्ति, ठीक है, संदीप्ति यानी कि वो प्रकाश को क्या कर रहे हैं, उत्सर्जित कर रहे हैं, प्रकाश को उत्सर्जित कर रहे हैं, या करते हैं, ठीक है। अरे ये क्या हो गया, ठीक है, वो क्या करते हैं, अपनी बॉडी में से क्या निकालते हैं, लाइट निकालते हैं, ठीक है। दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको, ये ये अपनी बॉडी में से क्या कर रहे हैं, लाइट निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं, प्रकाश को एक्सक्रीशन कर रहे हैं, इसका बाहर निकाल रहे हैं, अपने, अपने बॉडी से लाइट को बाहर निकाल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, पारदर्शी संरचना होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि भाई पारदर्शी, पारदर्शी संरचना होती है, ठीक है, जो क्या करती है, जो लाइट होती है, ठीक है, जो प्रकाश होता है या जो लाइट होती है, ठीक है, उससे कलर्स को क्या करती है, डिस्पर्स करती है, यानी कि फैलाती है। जैसे कि प्रिज्म देखा है आपने, हाँ, तो प्रिज्म क्या होता है, एक पारदर्शी संरचना होती है, ये ये प्रिज्म है आपका, ठीक है। तो प्रिज्म में क्या होता है, ये पारदर्शी होती है, जब यहाँ से लाइट आती है तो ये लाइट क्या करती है भाई, यहाँ पर कलर बिखेर देती है, ठीक है। क्या करती है यहाँ पे ये, लो मैं अलग अलग कलर्स बना देती हूँ, ठीक है। ये सिर्फ आपको समझाने के लिए कर रही हूँ कि ठीक है, जब यहाँ पे एक पारदर्शी किसी चीज में से लाइट गुजरेगी तो वो कलरफुल कलर्स क्या करता है, डिस्पर्स कर देता है। तो सेम यहाँ पर क्या होता है कि ये जो पारदर्शी संरचना होती है ना, ये क्या करती है, लाइट को अलग अलग कलर्स में करके डिस्पर्स कर देती है, ठीक है, ओके। <clears throat> उसके बाद हम क्या देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर अंतः और अंतरा, ठीक है, दोनों तरीके का अंतः क्या होता है और एंड लिखने वाली थी मैं, ये क्या होते हैं भाई, अंतः और अंतरा कोशिकीय जीव होते हैं, कोशिकीय जीव होते हैं, ठीक है। मतलब जो उनके शरीर में पाचन हो रहा है वो कोशिका के अंदर भी हो रहा है और बाहर भी हो रहा है, ठीक है। चलो नाइन्थ ये हो गया। अब अगला बात करते हैं कि ये क्या होते हैं भाई, ये द्विलिंगी होते हैं। ये क्या होते हैं, द्विलिंगी होते हैं, द्विलिंगी जीव होते हैं ये, ठीक है। अब द्विलिंगी जीव का मतलब भाई नर भी है यहाँ पर और मादा भी है यहाँ पर, ठीक है, दोनों ही है। इसका मतलब ये दोनों कहाँ है, एक ही शरीर में, ठीक है, एक ही शरीर में। लेकिन जब यहाँ पर बात इनके युग्मकों की आती है, क्योंकि नर और मादा दोनों एक ही शरीर में हैं तो है, तो यहाँ पर जब बात इनके युग्मकों की आती है तो ये अपने युग्मक कहाँ छोड़ते हैं, ये अपने युग्मकों को जल में छोड़ देते हैं, ठीक है। और जल में ही क्या होता है, इनका संलयन हो जाता है फिर, जहां पर इनका, जहां इनका संलयन हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है कि यहाँ पर जो निषेचन की क्रिया है, ठीक है, यहाँ पर जो निषेचन की क्रिया है, यहाँ पर जो निषेचन की क्रिया है, निषेचन की क्रिया वो क्या है, जल में हो रही है। इसका मतलब क्या, बाहर हो रही है शरीर से, तो क्या कहलाएगा वो, बाह्य निषेचन कहलाएगा, बाह्य निषेचन, ठीक है, बाह्य निषेचन। अब यहाँ पर क्या होती है, लार्वा अवस्था पाई जाती है, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं, चलो यहाँ पर क्या लार्वा अवस्था पाई जाती है, ठीक है, लार्वा अवस्था पाई जाती है, आपकी बुक में नहीं दे रखी है, वहां लिखा है कि नहीं पाई जाती है, पर पाई जाती है, ठीक है, क्योंकि जैसे नेट वगैरह पे सर्च करने पे या कैसे, तो यूट्यूब पे सर्च करने पे, तो गूगल पे सर्च करने वहां पे मिला कि हाँ वहां पे लार्वा अवस्था मौजूद है और उसका नाम भी दिया हुआ है, उसका नाम है सिडेप्सिड, सिडेप्सिड लार्वा, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो, चाहो तो इसको याद भी कर सकते हो क्योंकि आपकी बुक में नहीं है, ठीक है। चलो अगर हम इसके बाद पॉइंट की बात करते हैं, इसके बाद के, तो इसके बाद एक और पॉइंट आता है, ये अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है इनमें, अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है जब बात हम विकास की क्रिया में करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये सब क्या थे, इसके लक्षण थे। हम्म, चलो ये दिखा देते हैं एक, एक बार आपको क्या है ये, इनकी जो स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक है इनका, वो देख लो आप, ताकि आपको पता चले कि लाइट कैसे दिखती है इनमें ही। देखो कितने खूबसूरत लग रहे हैं ना ये, हाँ है ना। चलो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब थोड़ा सा चलो हम टेक्स्ट बुक का देख लेते हैं कि आपकी टेक्स्ट बुक क्या बोल रही थी, उसको भी सुन लेते हैं हम। कि भाई पाचन यहाँ पे अंतःकोशिक तथा अंतराकोशिक दोनों प्रकार का होता है, ठीक है। जीव संदीप्ति यानी प्राणी के द्वारा प्रकाश उत्सर्जन करना मुख्य विशेषता इसकी है, जो हमने अभी पीछे देखी है वीडियो में। यहाँ पर नर और मादा अलग नहीं होते हैं, ठीक है। यहाँ पर जनन सिर्फ और सिर्फ लैंगिक होता है, ठीक। निषेचन बाह्य होता है क्योंकि इनके जो युग्मक होते हैं वो ये पानी में छोड़ देते हैं जहां पर उनका संलयन होता है। इसी वजह से निषेचन अगर शरीर से बाहर होता है तो क्या कहलाता है, बाह्य निषेचन, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। और बॉडी के अंदर होगा तो क्या कहलाएगा, इंटरनल, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, यानी कि आंतरिक। हम्म तथा अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है जिसमें लार्वा अवस्था नहीं होती है, यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बोला कि अगर हमने गूगल पे देखा था तो वहां पर दिख रही थी कि हाँ है, तो इसीलिए यहाँ पर ये पॉइंट आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। हम्म ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या है, प्लूरो ब्रेकिया तथा टीनोप्लाना, ठीक है। चलो ये था हमारा संघ टीनोफोर, ठीक है। ओके, इसके बाद क्या आता है, इसके बाद हम बात करते हैं भाई संघ प्लेटीहेलमिन्थेस, जिनको हम क्या बोलते हैं, चपटे कृमि, ठीक है, यानी कि फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेस, ठीक है। फ्लैट वॉर्म्स जिनमें आते हैं, कृमि मतलब, कृमि मतलब क्या हुआ, वॉर्म्स, ठीक है, चपटे मतलब फ्लैट, तो ये क्या हो गए, फ्लैट वॉर्म्स हो गए हैं, ठीक है। ओके, यहाँ पर आप इनकी फोटो भी देख सकते हैं, एकदम चपटे हैं बिल्कुल ये, जैसे स्क्रीन एकदम चपटी है ये, बिल्कुल ऐसे, ठीक है। ओके, चलो अब थोड़ा सा इनके बारे में जान लेते हैं कि भाई इनके लक्षण क्या बोल रहे हैं हमसे। तो इनके लक्षण बोल रहे हैं कि भाई हम क्या होते हैं, हम चपटे कृमि हैं, ठीक है। ये क्या है, चपटे कृमि होते हैं ये, ठीक है। चपटे कृमि मतलब क्या होता है, मतलब भाई कि जो इनका पृष्ठ भाग है, पृष्ठ भाग वो क्या है, चपटा है, ठीक है, चपटा है। और ये कब दिखते हैं हमको, ज्यादातर बारिश में दिखते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है कुछ नहीं आ रहा है? हाँ, कमेंट्स में बता तो दिया करो, हम्म, और वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है, भूला मत करो। चलो आगे बढ़ते हैं, सेकंड पॉइंट देखते हैं कि भाई अगर हम इनके आवास की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इनकी आवास की बात करते हैं कि ये कहाँ रहते हैं, इनका आवास कहाँ है? तो भाई अब तक क्या था, हमने जितने भी पढ़े थे उन सब में क्या था कि ये जल में रहते थे सब। इन्होंने सोचा कि क्यों ना चलो हम थोड़ी तरक्की कर लेते हैं, अपना प्रमोशन कर लेते हैं। तो ये जल में से निकल के क्या कर लिया इन्होंने भाई, ये जमीन पे आ गए, ठीक है। तो पहले ये कहाँ पाए जाते थे? ये जलीय थे। अब जलीय के साथ साथ ये स्थलीय भी हो गए हैं, ठीक है। लेकिन स्थल पे तो ये आ गए, लेकिन कैसे आए? ये आए परजीवी के रूप में, परजीवी के रूप में। इस मतलब मनुष्य या कोई दूसरे जो मनुष्य होते हैं या दूसरे जीव होते हैं उनके शरीर पर ये बैठ जाते हैं आराम से, मस्त फ्री फंड में खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, सारा पोषण छीनते हैं और आगे चल के हो सकता है बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं उनको, और फिर किसी वो जो जीव है उसकी क्या हो जाए, मृत्यु हो जाए, ठीक है। चलो उसके बाद हम बात करते हैं भाई इनके शरीर के अंगों की बात करते हैं, ठीक। शरीर के अंग, ठीक है। अगर हम शरीर के अंग की बात करते हैं तो यहाँ पर शरीर के अंग मौजूद होते हैं, जिसका मतलब है कि भाई यहाँ पर अंग स्तर का, अंग स्तर का क्या है, संगठन मौजूद है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, जब अंग है तो इसका मतलब अंग स्तर का संगठन यानी कि ऑर्गेनाइजेशन मौजूद होगा, ठीक है। चलो ये हो गया। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि भाई अगर हम इनकी सममिति की बात करते हैं, ठीक है, तो यहाँ कौन सी सममिति होती है, द्विपार्श्व। कौन सी सममिति है? द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति यहाँ पर होती है। जैसे कि एग्जाम्पल ले सकते हैं हम प्लेनारिया का। प्लेनारिया क्या करता है, ये ऐसा जीव है भाई कि अगर ये जो है किसी भी कारणवश क्या हुआ, किसी भी रीजन से क्या हुआ कि ये टूट गया, ठीक है, या फिर इसको जनन की प्रोसेस करनी होती है अपनी, तो कैसे करता है ये, इसका री क्या होता है, रीजनरेशन होता है, है ना। तो पुनरुद्भवन जिसे कहते हैं हम, रीजनरेशन, कि भाई इसके जो हर एक पीस होता है ना वो क्या होता है, अपने को नए जीव में कन्वर्ट कर लेता है, ठीक है। चलो आ, चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने अगले पॉइंट की। तो भाई अगला पॉइंट यहाँ पर है हमारा पांचवा, कि भाई अगर हम भ्रूण की बात करते हैं, क्या भ्रूणीय स्तर, तो यहाँ कौन सा है भ्रूणीय स्तर, यहाँ पर तीन, ठीक है, त्रिभ्रूणीय स्तर पाया जाता है, जिसका मतलब है कि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर त्रिकोर की त्रिकोर की स्तर मौजूद है, जहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर आपकी एक्टोडर्म भी है, जहाँ पर आपकी मीजोडर्म भी है, और इसके साथ साथ आपकी एंडोडर्म भी है, ठीक है, ये सारी चीजें हैं यहाँ पर आपकी, ठीक है। चलो ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारा ये है कि भाई अगर हम यहाँ पर चूषक की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर अगर हम चूषक की बात करते हैं, चूषक इसकी बात करते हैं, तो वो किस लिए होते हैं चूषक? किसी चीज को अवशोषित करने के लिए, है ना, एब्जॉर्ब करने के लिए होते हैं, ठीक है। तो चूषक से क्या होता है, जो भोजन में ये काम आता है, ठीक है, तो ये भोजन को क्या करता है, अवशोषित करता है, अवशोषित यानी कि एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, इसमें भी एक विशेष संरचना होती है। यहाँ पर क्या है, एक विशेष संरचना होती है, ठीक है, विशेष संरचना। जल्दी बताओ कौन सी विशेष संरचना होती है वो, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। वो होती है उत्सर्जन अंग, ठीक है, उत्सर्जन अंग, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, अलग कलर से लिख देती हूँ इसको ताकि आपको अच्छे से दिखाई देता रहे। वो है प्रोटोनेफ्रिडा, हम्म, प्रोटोनेफ्रिडिया, ठीक है, प्रोटोनेफ्रिडिया क्या है, ज्वाला, ज्वाला कोशिका जिसे कहते हैं हम, ज्वाला कोशिका, ठीक है, चलो ये क्वेश्चन फंस जाता है कि जो इसका स्पेशल क्या है, विशेष संरचना है इसकी क्या है और उस उत्सर्जन अंग का नाम क्या है। ठीक है, तो वो क्या है, ज्वाला कोशिका। ठीक है, याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम यहाँ पर बात करें जीव कैसे होते हैं, हाँ, तो ये जीव क्या होते हैं, द्विलिंगी होते हैं, द्विलिंगी जीव हैं। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर नर और मादा दोनों मौजूद हैं। ठीक है, यहाँ पर नर भी है और मादा भी है। नर क्या दे रहा है, नर युग्मक, और मादा क्या दे रही है, मादा युग्मक। हम्म, नर ने क्या दिया, नर युग्मक, मादा ने दिया मादा युग्मक। ठीक है, लेकिन बात यह है कि यहाँ जो संलयन होगा वो कहाँ होगा, संलयन शरीर के अंदर होगा। ठीक है, शरीर के अंदर। तो इसका मतलब ये है भाई शरीर के अंदर होगा, तो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि अगर शरीर के बाहर होता है तो क्या कहलाता है वो, बाह्य निषेचन, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। ठीक, और अगर शरीर के अंदर हो रहा है तो क्या कहलाएगा वो, आंतरिक निषेचन, यानी कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन। तो वो क्या कहलाएगा अपना, तो यहाँ पर निषेचन कैसा है, हम्म, निषेचन आपका हुआ आंतरिक निषेचन, क्या हुआ, आंतरिक, यानी कि इंटरनल। ठीक है, ओके, ठीक है। अगर परिवर्धन की बात करते हैं तो परि-, परिवर्धन यहाँ पर क्या होता है, अप्रत्यक्ष होता है। ठीक है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन। उफ, ठीक है, ये सब क्या है, इसके लक्षण है। ठीक है, यहां तक सब क्लियर, कोई डाउट? हम्म, नहीं ना? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ओके, चलो ये जो अभी तक हमने बात करी है उसको आप टेक्स्ट बुक के हिसाब से देख लेते हैं कि ये सब टेक्स्ट बुक क्या कह रही है। तो भाई टेक्स्ट बुक कह रही है हमसे कि इनकी पृष्ठ सतह चपटी होती है, ठीक है, फ्लैट होती है, इसलिए इन्हें चपटी कृमि यानी कि फ्लैट वॉर्म्स कहा जाता है। ठीक, इनमें द्विपार्श्व सममिति होती है, ये भी बताया था अभी। ये त्रिकोणिक होते हैं, बताया था क्योंकि तीन जर्म लेयर होती हैं। इसमें सिलोम नहीं मिलती है, ठीक है, शारीरिक संगठन अंग स्तर का होता है, हम्म, क्योंकि अंग मौजूद है यहाँ पर, ठीक। विशेष प्रकार की कोशिका पाई जाती है यहाँ पर, कौन सी? ज्वाला, जिसे ज्वाला कोशिका यानी कि फ्लेम सेल कहते हैं, जो क्या करती है? उत्सर्जन में सहायता करती है, एक्सक्रीशन में हेल्प करती है, ठीक है। संघ के अधिकतर प्राणी अंतः परजीवी होते हैं जिनमें चूषक पाए जाते हैं, यानी कि जो अंदर पाए जाते हैं बॉडी के, अंतः परजीवी, ठीक है। इनमें अधिकांश प्राणी द्विलिंगी होते हैं, ठीक है। निषेचन आंतरिक होता है यानी कि इंटरनल होता है, करेक्ट। प्लेनारिया में, प्लेनारिया का एग्जाम्पल दिया था मैंने, पुनरुद् पुनरुद्धावन की असीम क्षमता होती है। मतलब प्लेनारिया क्या करता है, शरीर को छोटा, शरीर का छोटा सा छोटा भाग काट दिया जाए तो उस कटे हुए भाग से पुनः प्लेनेरिया बन जाता है, ठीक है। कि गलती से उसको काट दिया है तो क्या हो गया है, हर छोटे से छोटा पीस, हर छोटे से छोटा पीस क्या करेगा भाई, अपने आप को एक नए जीव में बदल देगा, ठीक। चलो एक बार देख लो वीडियो इसकी, क्या पता आपको समझ में आ जाए कि मैम क्या बोल रही है आपसे। ये देखो, ये प्लेनारिया है, इसको यहाँ काट के दिखाया गया है, ध्यान से देखना बिल्कुल, ठीक है। देखो किस तरीके से ये क्या कर रहा है। अब इसका एक पार्ट जो है, एक पार्ट ही दिखा रहे हैं बस हम आपको, कितनी जल्दी देखो ये डेवलप हो रहा है, देख रहे हो आप, तो ये डेवलप हो जाता है, ठीक, ओके। अब इसका एग्जाम्पल है टीनिया, फेसियोला और प्लेनारिया। टीनिया, ठीक है, टीनिया, फैसियोला और प्लेनारिया, ठीक है। प्लेनारिया की एक और खास बात, प्लेनारिया जो है, चलो एक बार समझा देती हूँ आपको बना के कि हम अगर प्लेनारिया की बात करते हैं तो प्लेनारिया का जीव कैसा है, ऐसा करके, ये आपका प्लेनारिया है, ठीक है। इसको हमने यहां से काटा, यहां से काटा, यहां से काटा, काट दिया हमने, काट दिया तो भाई ये वाला पोर्शन भी एक अलग प्लेनारिया बना लेगा, ये वाला ये भी एक अलग बना लेगा, ये भी अलग, ये भी अलग, ठीक है। तो इसको चार पीसेस में काटा तो चार प्लेनारिया बन गए। अगर अगर हम प्लेनारिया की बात कर रहे हैं तो भाई अगर ये प्लेनारिया है छोटे से छोटे पीस में भी काट देंगे ना इसको, छोटे छोटे पीस में, तो हर एक पीस, हर एक पीस एक नए जीव में कन्वर्ट हो जाएगा, हर एक पीस, समझ रहे हो? ये इसमें कैपेबिलिटी है। तो वो क्या कहलाता है भाई? वो कहलाता है आपका कहाँ गया, पुनरुद्ध पुनरुद्भवन, ठीक है, पुनरुद्भवन, पुनरुद्भवन, ठीक है। चलो ओके, तो बच्चा लोग ये थी आज की आपकी क्लास। कमेंट्स में प्लीज जरूर बताया कीजिए कि आपको क्लास कैसी लगी, ताकि उसको और इम्प्रूव किया जा सके, ठीक है। उससे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आपको ये चीज समझ में आ रही है, ठीक है, तो आपके लिए और अच्छी क्लास लेके आया जा सके, ठीक है। तो अब आपका क्या हो रहा है, प्लान जो प्लेन है, प्लेनारिया निकल रहा है मुंह से, जो आपका प्लेन है वो क्या कर रहा है भाई, अब लैंड कर चुका है। तो आपका पायलट अब आपको आपका पायलट आपसे अब बोल रहा है कि भाई अपनी सीट की बेल्ट को आप खोल सकते हैं, इधर देखिए उधर देखिए किधर भी देखिए, गाना गाइए, खेलिए कूदिए, कुछ भी करिए, लेकिन पढ़ाई करनी है, पढ़ाई नहीं छोड़नी है, ठीक है। और अगली क्लास का वेट करना है और वापस यहीं पे आना है, यहाँ पर ही हम आपको मिलेंगे, ठीक है। और कोई डाउट हो तो क्या करना है आपको, Doubtnut करना है, ओके, ठीक है बच्चा लोग। अभी हम जाते हैं और आते हैं एक और नए ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपकी बुक के, ठीक है। तब तक आप लोग खुश रहिए, अच्छे से रहिए, खूब सारी मस्ती कीजिए, लेकिन पढ़ाई करना मत भूलना, पढ़ाई करना है। हम्म, चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक tata, bye bye, take care.